Hello, good morning students, how you, hope all of you are doing well. ज़रा एक बार बता दिए आवाज़ वगैरह क्लियर है कि नहीं? तो एक बार ज़रा जल्दी से बता दिए आवाज़ वगैरह क्लियर है? चलिए, तो जैसा कि आपको पता है आज है आपकी थोड़ी कंटेंट, थोड़ी पेडागोजी, थोड़ी आपकी आर्ट एंड कल्चर की क्लास, ठीक है। उसको स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, बिहार शिक्षक भर्ती का, ठीक है, जो कंप्लीट कोर्स है आपको प्राथमिक शिक्षक का आपको मिल रहा है वन फोर नाइन नाइन में, माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक का मिल रहा है वन नाइन फोर नाइन में, मतलब नाइन्थ और ट्वेल्थ तक का, ठीक है। और जो P R T, T G T, P G T तीनों का महापैक है वो आपको डबल टू डबल नाइन में मिल रहा है। और अगर आप इसे लेना चाहते हैं, ठीक है, मैक्सिमम डिस्काउंट में, ठीक है, तो कोड यूज़ करें वाई सेवन नाइन फोर। तो जब आप ये कोड यूज़ करेंगे ये आपको वन फोर नाइन नाइन में, वन नाइन फोर नाइन में और डबल टू डबल नाइन में मिल जाएगा। तो इसी के साथ हम आज की क्लास चालू करते हैं। और क्लास का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, राधा की अध्यापिका ने देखा कि राधा को ब्लैक बोर्ड पढ़ने में कठिनाई हो रही है। कई बार आप स्कूल में देखते होंगे कि जो बच्चे बैठे रहते हैं वो ऐसे मिचियाने लगते हैं आके, ठीक है, तो ब्लैक बोर्ड पढ़ने में उन्हें दिक्कत हो रही है, ठीक है। तो डॉक्टर का सुझाव है राधा को निम्नलिखित में से किस पोषक तत्व से भरपूर भोजन को बढ़ाने की आवश्यकता है? Vitamin K, vitamin A, vitamin C, vitamin D. तो very good, answer to this question will be vitamin, answer to this question will be vitamin A, ठीक है। और विटामिन ए की कमी से आपको हो जाती है क्या? रतौंधी, ठीक है। इसका बेसिकली अच्छा सोर्स वो होता है ऐसे फ्रूट या फिर ऐसे फल जिनके अंदर बेसिकली ऑरेंजिश से रेडिश कलर आपको जो दिख रहा हो वो आपके फल इनका अच्छा स्रोत माने जाते हैं, ठीक है। बाकी विटामिन के की कमी से आपको हेमरेज हो जाएगा, ठीक है, मतलब खून का थक्का लेट जमेगा। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाएगा, मतलब मसूड़ों में से खून निकलने लगेगा। और विटामिन डी की कमी से आपका अलग अलग टाइप के बेसिकली देखे जाते हैं बड़े लोगों में, ठीक है, ऑस्टियोमलेशिया, मतलब आपकी हड्डी का घनत्व कम हो जाएगा, डेंसिटी कम हो जाएगी। और जो बच्चे हैं उन बच्चों में आपका देखने को मिलेगा क्या, that is rickets. और ये आपका इस बार पूछा गया क्वेश्चन है CTET में, ठीक है। इसके अलावा विटामिन ए के सोर्सेस की बात करें तो गाजर, पपीता, मीट, अंडा, चीज, बटर, ठीक है, पीचेस, एप्रीकोट, मैंगोस, ठीक है, एवोकाडोस, ये सारे विटामिन ए के अच्छे खासे सोर्स है। ज़्यादातर आपके नॉन वेजिटेरियन आइटम, देखो कीड़ा जो है, कीड़ा मतलब vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, कीड़ा आपका सबसे बढ़िया सोर्सेस रहते हैं नॉन वेज आइटम, ठीक है। तो अगर आपको चाहिए डाइट में कीड़ा, एक कीड़ा पकड़ो, कीड़ा को हाथ में लो, कीड़े को ऐसे मारो, कीड़े को धूप में सिखाओ, जब धूप में सूख जाए कीड़ा, पेस्टल और मोटल लो, ओखली लो, ठीक है, उसके अंदर उस कीड़े को कूटो, उसका पाउडर बनाओ, थोड़ा सा छान के पर वर अलग हो जाए, क्योंकि पर वगैरह केराटिन से बने रहते हैं, आप डाइजेस्ट नहीं कर पाओगे। वो पाउडर लेके दूध में मिलाओ, गोलो, कीड़े से मिला क्या कीड़ा, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि कीड़े से कीड़ा मिलेगा, और भी आपके बेसिकली सोर्सेज होते। वॉइस नहीं आ रही, ठीक है, तो और भी सोर्सेज होते हैं, जैसे कि अगर हम विटामिन के की बात करें तो जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होती है ज़्यादातर, ठीक है, वो आपकी सबसे बढ़िया सोर्सेज होती है विटामिन के की। देखो कल तुम लाग रात में पूरी रात सोया नहीं हूँ, तुम लोगों के लिए बैठ के स्लाइड्स बनाई है। Natural sources of vitamin C, vitamin C आपके खट्टे फलों में ज़्यादा मिलता है, सबसे ज़्यादा आंवला में देखने को मिलता है। एंटीऑक्सीडेंट भी अच्छा, आपकी त्वचा को बेसिकली ग्लो वगैरह ले आएगा, ठीक है, इम्यूनिटी बढ़ाएगा आपकी। विटामिन डी, देखिए विटामिन डी आपको अल्टीमेटली आप कुछ भी खा लो बट आपको जाना पड़ेगा कहाँ पे, सनलाइट में, बिकॉज अल्टीमेट सोर्स इसका एकमात्र स्रोत जहां से बन पाएगा वो आपका क्या है, सनलाइट। Is that clear? चलिए क्वेश्चन नंबर टू, एक वन्यजीव अभयारण्य जो हंगुल हिरन, ठीक है, इस बार पूछा गया क्वेश्चन है आपका, ठीक है, हंगुल हिरन के संरक्षण और सुरक्षा के लिए प्रसिद्ध है, सरिस्का, दाचीगम, जिम कॉर्बेट या रानीखेत। जिससे खट्टा ना पसंद हो तो विटामिन सी थोड़ा बहुत मीट वगैरह में भी तो मिलता है, अंडा खा लो, बहुत ट्रेसेस में होता है, but B will be the right answer, Dachigam. Very good. तो answer to this question will be Dachigam, ठीक है। दचीगम आपका जम्मू एंड कश्मीर में है और ये आपका बेसिकली हंगुल हिरन, जिसको हम बेसिकली कश्मीरी स्टैग बोलते, कश्मीरी हिरन बोलते, इसके लिए फेमस है, ठीक है। सरिस्का अलवर में, दचीगम आपका जम्मू कश्मीर में, जिम कॉर्बेट आपका उत्तराखंड में। और आपके भारत का सबसे पहला जो नेशनल पार्क है वो है कौन सा, 1936 में बना Jim Corbett. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सा एशिया का पहला राष्ट्रीय उद्यान है? हेमिस, काजीरंगा, जिम कॉर्बेट या केवलादेव। अब देखो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, भारत नहीं पूछा, पूछा क्या है, एशिया। एशिया मतलब हमारा महाद्वीप, सबसे बड़ा महाद्वीप।
आप और सनी सर क्यों नहीं पटना है सर, बाल कटवा लीजिए। ए, ए ये आ गया ज्ञान देने मेरे को, बाल कटवा लो, टीचर को शोभा नहीं देता है। जब मैडमें पढ़ाती हैं यूट्यूब पे लट ऐसा घुमा देती है तब तो ना बोलते तुम लोग बाल कटवा लो मैडम, मैम लिपस्टिक कम लगाया करो, तब तो आप बहुत अच्छा पढ़ाती हो, आपसे अच्छा तो कोई पढ़ा ही नहीं सकता। <laughs> तब तो चूना निकलती भाई, मेरे बाल मेरी मूछ मेरी दाढ़ी। चलो, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है that is, देखिए आपसे पूछा गया एशिया में पहला नेशनल पार्क कौन सा बना, ठीक है, तो एशिया का सबसे पहला नेशनल पार्क जो है वो है आपका जिम कॉर्बेट, ठीक है, याद रखिएगा, नॉट इवन भारत, भारत के अलावा एशिया का भी सबसे पहला नेशनल पार्क जो है वो है आपका दैट इज जिम कॉर्बेट, ठीक है। तो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन पढ़ लो, जैसे कि इसका स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर आपको स्लाइड में मिल ही जाएगा, ठीक है। हेमिस के बारे में बताया गया है, हेमिस आपका जो है, ठीक है, भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है और ये बेसिकली आपका हिम तेंदुओं के संरक्षण के लिए जाना जाता है। हमारे भारत में टोटल दस ऐसे नेशनल पार्क है जहां पे आपका प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड हिम तेंदुए, ठीक है, संरक्षण की बात होती है, बट सबसे ज्यादा हिम तेंदुए आपके हेमिस में देखने को मिलते हैं, ठीक है। काजीरंगा की बात करी जाए तो काजीरंगा असम में, ठीक है, ये आपको पांच जानवर दिख रहे होंगे, ठीक है, कौन कौन सा, एक तो हाथी, एक गेंडा, एक आपका बाघ, एक आपका हिरन और एक आपका भैंसा। ये पांच बड़े जानवर यहाँ देखने को मिलते हैं, इसलिए इसको लैंड ऑफ बिग फाइव के नाम से जाना जाता है। वर्ल्ड का येलो स्टोन, हाँ वर्ल्ड का येलो स्टोन है नेशनल पार्क सबसे पहला अमेरिका का, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज ओजोन परत संरक्षण पूरे विश्व में की गई एक महत्वपूर्ण पर्यावरणीय पहल है। उस कारण का चयन करें जिसे ओजोन परत का संरक्षण हुआ। Ramsar convention, Montreal protocol, Kyoto protocol या डरबन शिखर सम्मेलन। स्मॉलेस्ट मैमल कौन सा है, सबसे छोटा स्तनपायी? अलग अलग किताबों में अलग अलग मिलेगा, किताबों में जो मिलते हैं वो पिग्मीज मिलते हैं, बट जब तुम गूगल करोगे, क्योंकि किताब पहले लिखी जा चुकी है, गूगल पे तो रिसर्च डाटा भी चलता है, तो सबसे छोटा बताया जाता है बम्बल बी बैट, एक चमगादड़ है बम्बल बी, आपकी इस उंगली की साइज के जितना।
तो आपसे पूछा गया है ओजोन के संरक्षण के लिए, वेरी गुड। तो ओजोन के संरक्षण के लिए पहले क्या हुआ, ठीक है, 1985 में एक मीटिंग बैठी थी जिसका नाम था क्या, वियना सम्मेलन। यहां पे सबने बात बात करी, चाय बिस्कुट खा के चलेगा और बोल दिया हाँ कर लेंगे, ठीक है। जैसे कई अपन भी बोलते हैं ना पापा से, यो कल से पढ़ाई पक्का कर लेंगे, कर लेंगे, यूं कि हाँ कर लेंगे कर लेंगे, मम्मी कसम पढ़ लेंगे, ठीक है, अरे बहुत टाइम है अभी तो पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे, कर लेंगे कर लेंगे, बट पढ़ते हमेशा एग्जाम के एक दिन पहले ही है। तो यहाँ पे भी बात करके चलेगा यूं कि हाँ करेंगे करेंगे, ठीक है, ओजोन की संरक्षण करेंगे। जब अगले साल फिर देखा ओजोन होल और बढ़ा, ठीक है, दिमाग खराब हो गया, तो सबको बोला यहाँ हो यहाँ, ठीक है, खैनी रगड़ी मगर नालायक सुधर जा, मरमरा जाओगे मेरे ऑटो। तब हुआ आपका 1987 में 16 सितंबर 1987, that is Montreal protocol. और कभी भी कोई क्वेश्चन करे कि सार्वभौमिक मान्य, सार्वभौमिक मान्य, that is universally ratified, universally ratified कौन सा सम्मेलन है, तो आप बताओगे यूनिवर्सली रेटिफाइड सार्वभौमिक मान्य जो सम्मेलन है वो आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, और ये आपके ओजोन संरक्षण से रिलेटेड है। दूसरी चीज, ठीक है, रामसर, रामसर आपका आर्द्र भूमियों के संरक्षण के लिए 2 फरवरी 1971 में हुआ। भारत में अभी टोटल, ठीक है, 75 रामसर साइट्स भी है। क्योटो प्रोटोकॉल ये आपका जलवायु परिवर्तन पे से रिलेटेड बोल लो, चाहे ग्रीन हाउस गैस से कम करने को बोल लो, चाहे वैश्विक उष्णता से बोल लो, ठीक है, मतलब बेसिकली इसका जलवायु परिवर्तन का खेल था। और डरबन शिखर सम्मेलन, इसे हम कॉप 17 के नाम से भी जानते हैं, साउथ अफ्रीका में हुआ था डरबन में, ठीक है, ये भी आपका यूएनएफसीसी की मीटिंग थी, ठीक है, मतलब United framework sorry United Nation framework convention on climatic change, एक ऑर्गेनाइजेशन है यूएनएफसीसीसी, तो उसकी मीटिंग थी जिसका नाम रखा गया था कॉप 17। सर यही क्वेश्चन आया पेपर में? हाँ जी भैया, 10 तारीख के पेपर में आया है, अभी सारे पेपर नहीं आए, 2-3 पेपर डले हुए हैं, बाकी सबने मेमोरी बेस को डाल रखे कि इससे शायद ऐसा कुछ आया होगा। तो देखो रामसर के बारे में बता दिया है, क्योटो के बारे में बता दिया आपको, ठीक है, मॉन्ट्रियल के बारे में बता दिया। हाँ एक चीज जो नहीं पता लगी मुझे भी, अगर आपसे कोई पूछे सबसे बड़ा ओजोन होल किस सन में देखा गया, तो कल रात में बैठ के मुझे भी नया डाटा मिला, तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन कर दे सबसे बड़ा ओजोन होल किस सन में अभी तक देखा गया है, तो आप बताओगे 2006। ठीक है, तो 2006 में सबसे बड़ा एंटार्क्टिक के ऊपर ये जो आपको दिख रहा है ब्लू ब्लू ओजोन होल देखा गया। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटभक्षी पौधा नहीं है? ठीक है, डायोनिया, नेपेंथिस, एर्गेटम या सनड्यू। रिकॉर्डेड है का क्लास? हाँ रिकॉर्डेड है, देखो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये देखो रिकॉर्ड। सर न्यू रूम में शिफ्ट हो गए, हाँ जी सर जी, पीडीएफ 2006। चलिए answer to this question will be, देखिए नेपेंथिस आप सब जानते ही हो, ये आपका वही है घटपर्णी, याद रखने के लिए, ठीक है, मेरी मर्जी मैं नहीं पहनती, मेरी मर्जी है, ठीक है, ये घड़े जैसी ड्रेस मैं नहीं पहनती, तो एक लड़की ने ड्रेस सिलवा ली होगी, घड़े जैसी दिख रही होगी, तो मेरी मर्जी मैं नहीं पहनती, ठीक है। फिर आप लोगों ने बचपन में, ठीक है, अब यही क्वेश्चन आया था एग्जैक्टली, एनसीईआरटी में ये सारे नाम नहीं दिए, तो तुम जो चिल्लाते हैं ना ए एनसीईआरटी के बाहर का नहीं आता, तो आता है, ठीक है, ज्ञान मत दिया करो हमें आके, ठीक है, 16 साल पढ़ा चुके हैं, कुछ तो पता होगा तुमसे ज्यादा। बहुत सारे आएंगे अरे आपको कुछ नहीं पता, एनसीईआरटी पढ़ा, एनसीईआरटी से ही आता है, तो ये कैसे आ गया क्वेश्चन, एनसीईआरटी में तो नाम ही नहीं है, ठीक है। डायोनिया, अगर आपने बचपन में मारियो खेला हो तो मारियो में से एक फूल निकलता था ऐसा पाइप में से, ठीक है, तो एक्चुअली में उसी को हम वीनस फ्लाई ट्रैप या डायोनिया बोलते हैं, ठीक है। तो आपके मार्केट में एक साबुन आता है दैट इज वीनस साबुन, वीनस, और उसी साबुन से नहा रही है कौन, डायन, ठीक है, और डायनों के दांत बड़े बड़े होते हैं, ठीक है, तो डायोनिया भी कैसा रहता है। सर कल Sunday unity in cultural diversity की क्लास लीजिए, आज ही है, आज ही है, टेंशन मतलब, मतलब आज मैं ही थोड़ा बहुत करवा दूंगा। और मंडे से यूनिटी इन कल्चरल डाइवर्सिटी, देखो वो बहुत बड़ी किताब है, तो मैं सोच रहा हूँ रिकॉर्ड कर करके उसकी रात में सेशन चलवा दिया करूँ, ठीक है, पंद्रह बीस पंद्रह बीस बढ़िया क्वेश्चन निकाल के थ्योरी के साथ रिकॉर्ड करके रात में सेशन चलवा दिया करूँ। अदरवाइज केवल संडे संडे लेंगे तो वो कंप्लीट ही नहीं हो पाएगी वो किताब, ठीक है। चलिए सनड्यू, सनड्यू इसका वैज्ञानिक नाम, ठीक है, इसको हम बोलते हैं ड्रोसेरा, ठीक है। और अगर आपको पता हो सन को, इसकी एक्चुअली में जो इमेज होती है ऐसी होती है, मतलब ऐसा देखने को मिलता है। तो आपने देखा होगा सूरज की जब किरणें ओस की बूंदे पर पड़ती है तो चमकती है, तो ऐसे ही ये प्लांट भी चमकता है, इसलिए सनड्यू नाम रखा गया इसका। बाकी इसका वैज्ञानिक नाम है ड्रोसेरा, ठीक है। तो देखो सन को हम सूरज बोल सकते हैं, ठीक है, और ड्रोसेरा, ठीक है। आपने गाना सुना होगा दूल्हे का सेहरा, तो ये जो सूरज है ये डॉक्टर बनके पहनेगा क्या, सेहरा, ठीक है। तो सूरज डॉक्टर बनके पहनेगा सेहरा, तो सन सूरज डॉक्टर ड्रोसेरा सेहरा, ऐसे आप इसका वैज्ञानिक नाम याद रख सकते हो। तो गाना सुना होगा दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है। सर जी जेई एग्जाम पर क्यों छोड़ दिया? बेटा बहुत सारे रीजन थे, बहुत सारे रीजन थे। So these are the Venus fly trap, ठीक है। ये आपके क्या थे, पिचर प्लांट, जो कि आपका मेघालय की खासो गारी गारी खासो गारो खासी पहाड़ियां में या फिर इंडोनेशिया में, ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलता है। ये ब्लैडर वर्ट है, ठीक है, उट्रिकुलेरिया भी बोलते हैं इसे। ये है आपका सनड्यू, ठीक है, ये देखो ओस की बूंदों जैसे चमक रहा है। और एक और ये है लॉबस्टर पॉट ट्रैप, ठीक है। तो बेसिकली आपके ये जो जितने भी प्लांट है, एक क्वेश्चन और बन सकता है, इनमें से एक्वाटिक कौन सा होता है? तो ब्लैडर वर्ट आपके एक्वाटिक होते हैं, जलीय होते हैं, बाकी सारे आपके लैंड पे देखने को मिलेंगे। ये लैंड पे देखने को मिलेगा, ये लैंड पे देखने को मिलेगा, ये लैंड पे देखने को मिलेगा, ये लैंड पे देखने को मिलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन, एक डॉक्टर एक्स पे स्थित है, ठीक है, और उसका अस्पताल वाई पर स्थित है। घर से अस्पताल तक कोई सीधी नहीं है, लेकिन डॉक्टर ए के पास जाता है जो एक्स के पूरब में 500 मीटर है। तो ये देखो दिस इज द ईस्ट, कहां गया वो? पूरब में 500 मीटर। ये हो गई कौन सी डायरेक्शन, ए, ठीक है। फिर वो बी के पास जाता है जो ए के दक्षिण में 400 मीटर है, ठीक है। तो ए के दक्षिण में 400 मीटर, ये दिस इज द साउथ, ये हो गया बी, ठीक है। फिर वो सी के पास जाता है जो बी के पश्चिम में 90 मीटर है। ये देखो ये आपकी कौन सी है, वेस्ट, तो ये हो गया 90 मीटर, ठीक है, कौन सा हो गया, सी। अंत में वो वाई पहुंचता है, अस्पताल पहुंचता है जो 80 मीटर उत्तर में, ठीक है, दिस इज द नॉर्थ, तो ये वाई पहुंच गया, दिस इज एक्स, 80 मीटर उत्तर में। तो अस्पताल के संबंध में डॉक्टर के घर की सही दिशा, ये डॉक्टर का घर है, ये अस्पताल है, ये डायरेक्शन क्या जा रही है, ये डायरेक्शन क्या जा रही है आपकी, बता दो। ए ईशान कोण, बी उत्तर पश्चिम, दक्षिण पूर्व या दक्षिण पश्चिम।
है साउथ ईस्ट? अरे ओ, ये हॉस्पिटल है, ये डॉक्टर का घर है, एक्स डॉक्टर का घर है, ठीक है, एक्स डॉक्टर का घर है। हमको हॉस्पिटल के संबंध में घर की दिशा बतानी है, रटा मत करो। नॉर्थ वेस्ट, तो very good, answer to this question will be B, north west. So the answer is B, north west. ये डायरेक्शन आ रही है। चलिए, एक व्यक्ति दिनांक एक एक दो हजार पंद्रह को मडगांव से नागरकोइल के लिए ट्रेन में सवार हुआ। ठीक है भैया, ट्रेन मडगांव सात बज के पैंतालीस। अब देखो ए एम पी एम तो दिया नहीं है, बट याद रखना रेलवे समय सारणी हमेशा चौबीस घंटे का फॉर्मेट फॉलो करती है। तो दोपहर के बारह बजते ही लगते ही फिर एक जो बजेगा इसे हम तेरह लिखेंगे, दो बजेंगे उसे हम चौदह लिखेंगे। तो अगर यहाँ पे सात लिखा हुआ है तो that means ये सुबह के सात बजे की बात कर रहा है, एएम की बात कर रहा है, ठीक है। और अगले दिन यानी दो तारीख को चार पैंतालीस पर पहुंच गया, ठीक है भाई, चार पैंतालीस पर पहुंच गया एएम। अगर ये बेसिकली सात पैंतालीस पे पहुंच जाता, ठीक है, सात पैंतालीस पे पहुंच जाता ये, तो बेसिकली आपका क्या हो जाता है, इसका टाइम क्या हो जाता, चौबीस घंटे कंप्लीट कर लेता। बट ये तीन घंटे पहले पहुंच रहा है, चार पैंतालीस पे पहुंच रहा है, तो माइनस कर दो इसमें से कितना, तीन, तो टोटल टाइम इसने ले लिया इक्कीस घंटे, ठीक है। अब आपको दिया है डिस्टेंस कितनी दी है, एक हजार चालीस, डिवाइड कर दो इक्कीस से, कितना आएगा, तो जल्दी डिवाइड करो, कितना आएगा, चौबीस। चौबीस तो ऑप्शन में ही नहीं है भाई, कैसे चौबीस ले आए तुम। तो very good very good very good, answer to this question will be पांच, fifty four point two something आएगा, तो fifty four point two that is D will be the right answer, D इसका सही जवाब, D will be the right answer. Next thing is, वह चुने जो अन्य से भिन्न है, ठीक है, मतलब आपको इनमें से अलग अलग चीजें पहचाननी है। पेट्रोल, पैराफिन मोम, ग्रीस या फिर कोयला, तो इनमें से ऑड वन कौन सा है? ये वन सब क्वेश्चन से दिमाग खराब होता है। देखो बेटा तुम्हारी किस्मत रहेगी, कईयों की किस्मत में रहता है कि उनकी शिफ्ट में पड़ता ही नहीं है ये वाले क्वेश्चन, कईयों की किस्मत होती है कि दो दो घुसेड़ देते, ले बेटा मजे ले तू।
I am not understand, I am not getting in Hindi, ठीक है। He is saying that that a person is traveling with train on date 1, ठीक है, 1 2015, at the time, the relevant time given is 7:45 AM. Fine, and reach Nagercoil at 4:45 AM. Now let us suppose if he get arrived at the next day by 7:45 AM, he should complete 24 hours, but he is arriving before the time, that is, uh, even 3 hours before 7:45. That means he shouldn't have complete 24 hours of time. So subtract 3 from it, that present time will be 21 hours. So he have completed or he have expended, ठीक है, the time period of 21 hours. Now next thing is the distance is given, ठीक है, 1140 uh, kilometer. To calculate the speed of train, there is a formula, speed is equal to distance upon time. So speed is given 1140, you have already calculated the time 21 hours, divide it, you will get the answer 54.2 kilometer per hour, which is option number D. Now वह चुने जो अन्य से भिन्न है। Find the odd one out. So you have to find out the odd one out. Petrol, paraffin wax, grease और कोयला। चलो answer to this question will be coal. देखो आपका बेसिकली हमको क्या मिलता है, पेट्रोलियम मिलता है। ये पेट्रोलियम कहां से, क्रूड ऑयल मिलता है, ये कहां से मिलता है, ठीक है, we extract petroleum from sedimentary rocks, अवसादी चट्टानों से। सो, आपका जो बेसिकली पेट्रोलियम होता है, ये ग्रीक वर्ड है, पेट्रो का मतलब होता है रॉक, ओलियम का मतलब होता है ऑयल। तो पत्थर से तेल निकलना, ठीक है, this is known as petroleum. Now next thing is which type of rocks is used, that is sedimentary rocks. So there are sea beds, ठीक है, तो कई जगह पे हमारे क्या ऑयल फील्ड्स रहती है, सी बेड्स रहते हैं जहां पे आपका ये तेल मिलता है, ठीक है। अब ये मिलता है हमें कैसा, रॉ फॉर्म में, क्रूड ऑयल, ठीक है। The characteristic of crude oil is, crude oil कैसा होता है, डार्क, काला, ठीक है, स्मेली, बदबूदार, और थिक, गाढ़ा liquid. This is the characteristic of crude oil. ये आपके कच्चे तेल के गुण है कि कच्चा तेल जो भी निकलेगा वो काला, बदबूदार और गाढ़ा निकलेगा। अब ठीक है, व्हाट वी डू, हम क्या करते हैं, ठीक है, एक फर्नेस होती है, एक भट्टी होती है, इस फर्नेस से हम डिस्टिलेशन करवाते हैं, तो इस डिस्टिलेशन को हम बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, प्रवासी आसवन। तो प्रवासी आसवन की प्रक्रिया से हम इस क्रूड ऑयल से काफी सारे प्रोडक्ट निकालते हैं। These products are gasoline which is also known as petrol, इसी को आप पेट्रोल भी बुलाते हो, डीजल, ठीक है, केरोसिन एक जेट फ्यूल वाला होता है, एक घर में मिट्टी का तेल होता है। हैवी फ्यूल ऑयल्स मतलब आपके ट्रक वगैरह के जो बड़े बड़े ट्रक्स चलते हैं, मॉन्स्टर ट्रक जो उन्हें बोलते हैं, उनका फ्यूल अलग आता है। Liquefied refinery gases, asphalt, asphalt को हम बिटुमन भी बोलते हैं, हिंदी में आप इसे डामर बोलते हो, ठीक है। लुब्रिकेंट या फिर आपका ग्रीस, स्नेहक, तो कईयों सारी चीज मिलती है। इवन नेप्थलीन्स, ठीक है, जो नेप्थलीन्स बॉल्स आती है वो भी आपको कहां से मिलती है, ठीक है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से, पेट्रोलियम से। तो कोयला is not the part of the fractional distillation, कोयला is somewhat different fossil fuel, ये आपका दूसरा जीवाश्म ईंधन है। क्लियर है? हिंदी में भी बोल जाया करो। अरे मैं ये कह रहा हूं कि हमको जो बेसिकली कच्चा तेल मिलता है उसका गुण क्या होता है, काला बदबूदार गाढ़ा तरल। अब ये जो काला बदबूदार गाढ़ा तरल है ये या तो सी बेड्स में मिलता है, मतलब समुद्री तल पे मिलता है, या फिर आपका जहां पे ऑयल फील्ड्स होती है, ठीक है, तेल की खदानें होती है, वहां मिलता है। वहां से हम इसे निकालते हैं, फिर हम इसे भेजते हैं किसमें, एक फर्नेस में। देखो ये रही, अच्छा ऐसी होती है, ऐसी बड़ी सी भट्टी होती है, इसको हम बोलते हैं फर्नेस, भट्टी। इसके अंदर एक प्रक्रिया चलती है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है, भाग में। तो अलग-अलग भाग में, यहाँ पे अलग-अलग भाग में अलग-अलग टेम्परेचर और प्रेशर होता है, और यहाँ हर भाग से पाइप निकले रहते हैं, तो हर जगह से नए-नए टाइप के आइटम निकलते जाते हैं। ये आइटम क्या-क्या हो सकते हैं, ये रहे सारे। चलो, हाथियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हाथी अपने भारी शरीर के कारण बहुत अधिक आराम करना पसंद करते। तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन आमतौर पर लगभग दो कुंटल होता है। एक वयस्क हाथी एक बार में दो कुंटल से भी ज्यादा पत्तियां टहनियां खा सकता है। हाथी एक दिन में आठ से दस घंटे सोता है, ठीक है। तो which one of the following statement regarding elephants are correct? Elephant like to take too much rest because of their heavy bodies, ठीक है।
थ्री मंथ ओल्ड बेबी, ठीक है, elephant generally weighs about two quintal and adult elephant can eat even more than two quintal of leaves and twigs in one day, one day. और elephant sleep for eight to ten hours in a day. तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन आमतौर पर कितना होता है? दो क्विंटल। हालांकि ये भी सही है, बट एनसीईआरटी में एक क्विंटल दिया हुआ है, इसलिए हम सी स्टेटमेंट सही नहीं मान रहे। नेक्स्ट थिंग इज, अब थोड़ा सा आपका इस बार हाथियों के बारे में कुछ ज्यादा चीजें पूछी गई, ठीक है। तो देखो याद रखना, हाथी जो है, चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो वरना पीडीएफ में मिल जाएगा, अभी समझ लो केवल। याद रखना, elephant is the largest mammal on land, जमीन पे रहने वाला, धरती में नहीं। धरती, अगर मैं धरती या धरती मेरी मां है, अगर मैं पृथ्वी की बात कर रहा हूं, अर्थ की बात कर रहा हूं, तो ये ओवरऑल प्लेनेट की बात हो गई। यहां क्या लिखा हुआ है? लैंड, ठीक है। अर्थ क्या है? एक प्लेनेट है, एक ग्रह है, ठीक है। अर्थ इज नॉट लैंड, याद रखना, ठीक है। तुम लैंड को भी अर्थ बोलते हो, ये तो अर्थ है, अर्थ ये नहीं है, अर्थ तो पूरी ही है जहां तुम बस रहे हो, ठीक है। अच्छे से क्लैरिफिकेशन दिया करो अपना। तो अर्थ पे, ठीक है, बेसिकली भूमि पर सबसे बड़ा स्तनपायी है, बट पूरी अर्थ में सबसे बड़ा अर्थ पे आपका ब्लू व्हेल है। दूसरी चीज, ठीक है, यहां पे मैट्रियार्ची फैमिली मतलब मैट्रियार्चल फैमिली है। मैट्रियार्ची फैमिली मतलब जहां बेसिकली मादाएं गवर्न करती है। तो आपने पढ़ा है एनसीईआरटी में, that is the oldest female is the leader of the herd, कि जो सबसे बूढ़ी मादा होती है वो आपकी क्या होती है, ग्रुप की नेता होती है। हर्ड का साइज कितना बताया, दस से बारह मेंबर्स, ठीक है, there are total of ten to twelve members, दस से बारह सदस्य होते हैं। फिर ये भी बताया गया है कि ये जो हर्ड होता है, ठीक है, ये जो झुंड होता है, ये बेसिकली आपका इसमें क्या होता है, ज्यादातर मेल, ओ सॉरी, ज्यादातर फीमेल और उनके बच्चे होते हैं। अगर कोई मेल है, if any male is present, they should have to leave the herd by the age of fourteen और फिफ्टीन। जैसे ही वो चौदह से पंद्रह साल के हो जाएंगे, उनको आपका बेसिकली ग्रुप से धक्का मार के निकाल दिया जाएगा। हालांकि आपने डिस्कवरी में देखा होगा कि कईयों बार मेल हाथी भी दिखते हैं हर्ड पे। तो जब बेसिकली आपका सीजन्स आते हैं, सीजन्स मतलब रिप्रोडक्शन का पीरियड, तो उस टाइम पे मेल आके ज्वाइन कर लेते हैं थोड़े टाइम के लिए। जैसे ही रिप्रोडक्शन करेंगे मेल वापस से भग जाएंगे। मेल की यही है, ठीक है, मेल की और कोई इज्जत ही नहीं है, उसको रखा ही धरा है किसके लिए, प्रजनन के लिए, ठीक है। फिर एक एडल्ट एलिफेंट, ठीक है, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग सौ किलो तक खा सकता है, गूगल करोगे तो आपको पता लगेगा एक सौ अस्सी किलो से ज्यादा खाता है।
सर इसका पीडीएफ मिलेगा क्या? बिल्कुल मिलेगा, ठीक है, मस्त स्टेज, वेरी गुड मोनालिसा, ठीक है। फिर आपका जो तीन महीने के हाथी का बच्चे का वजन बताया, the three month old elephant baby weighs around 200 quintal, oh sorry 200 KG, 2 quintal. बताया गया हाथी ज्यादा आराम नहीं करते, they do not rest much, ठीक है, दो से चार घंटे इनका स्लीपिंग आवर्स बताया गया। इनके कान जो रहते हैं पंखे जैसे रहते हैं और इन्हीं पंखों से अपने आप को हवा करते हैं, ठीक है, और ये हवा जो होती है, ठीक है, ये इनकी बॉडी को ठंडा रखती है, ठीक है। तो it keeps their body temperature cools as well as they love to play in the mud to keep their body temperature cool. देखो जितने भी बड़े आपके जानवर होंगे, ठीक है, बड़े साइज वाले, भैंसा, ठीक है, भैंसिया, हाथी, गेंडा, गेंडी, हिप्पो, सिप्पो, ठीक है, इन सबको बॉडी हीट ज़्यादा जनरेट होती है। तो इस हीट को ठंडा रखने के लिए इन्हें हमेशा देखा होगा तुमने, गेंडा वेंडा सब पानी में कीचड़ में ऐसे पड़े रहते, अरे क्या कर रहे हो, ये okay bitch enjoying the day, ठीक है। तो total number of teeth, total number of teeth छब्बीस होते हैं, दो बाहर आपको ये दिख रहे हैं, एक ये, और अंदर मुंह में चौबीस। गेस्टेशन पीरियड, गर्भकाल सबसे बड़ा होता है, ठीक है, बाईस महीने का होता है अफ्रीकन एलिफेंट का, इंडियन एलिफेंट का थोड़ा सा प्लस माइनस हो सकता है। फिर मिनिमम गेस्टेशन पीरियड सबसे कम, सबसे कम किसका होता है? चुईया का होता है, माइस का होता है, बीस दिन का। इसके अलावा आपका बताया गया है कि ये जो टस्क होते हैं, टस्क मतलब हाथी के दांत, आप बोलते हैं हाथी के दांत ये दिखाने के, ऐसा नहीं है, ये दांतों का यूज होता है। जब मैं let us suppose, ठीक है, I am हाथी राइट नाउ, जब मैं जंगल में घूमूंगा तो मेरे को कईयों सारी चीजें खानी है, तो मैं पेड़ की छाल भी खा लेता हूँ, तो इन्हीं दांतों से ना खचार, ठीक है, मार के उस छाल को फाड़ लेता हूँ और पिकअप करके ट्रंक से, जो नोज रहती है ट्रंक, उससे खा लेता हूँ, ठीक है। तो ऐसा मत करो ये दांत काम के नहीं होते, ये दांत काम के होते हैं और इसी का शिकार होता है। अगर ये दांत काट दिया जाए तो बेसिकली हथनी इनको सेलेक्ट भी नहीं करती है, बड़ी मुश्किल से सेलेक्ट करती है, फिर इनको दूसरी तरीके से मनाना पड़ता है बल प्रदर्शन करके, ठीक है। सीधी सी बात है, तुम में से बहुत सारे लोग अभी अनमेरिड होंगे, कल को जब तुम्हारा दूल्हा देखने आएगा और दिखने में बहुत लल्लन टॉप हो, बढ़िया बॉडी हो, ऋतिक रोशन जैसा दिख रहा हो, और जैसे ही तुम बोलो हाय माई सेल्फ रीना मीना टीना चीना पीना, ठीक है, उधर से बोले मैं राजेश, और बीच के दो दांत गायब हो, तो तुम भी कहते हो कि राम राम भैया, ठीक है। तो ऐसे ही हाथी के साथ भी होता है। Adult elephant can drink up to fifty gallons, पचास गैलन तक पानी पी सकता है। एक गैलन में 3.864 लीटर समथिंग होता है, ठीक है। तो इसका मतलब आपका 190 लीटर तक आपका पानी पी सकता है, है ना। फिर एडल्ट एलिफेंट का वेट, ये आपने यहाँ चैप्टर में पढ़ा हाथी के बच्चे का वजन, ठीक है। अगर आपसे एडल्ट एलिफेंट का वेट पूछे तो ढाई हजार से साढ़े छह हजार अलग अलग टाइप के हाथी का अलग अलग टाइप का वजन होता है, ठीक है। हाथी बेसिकली 4.5, अच्छा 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 अच्छा, ठीक है। हाथी की जो स्पीड रहती है ये एवरेज स्पीड है 15 माइल्स पर आवर, बट जब ये दौड़ने चालू करते हैं तो 40 माइल्स पर आवर की स्पीड से दौड़ सकते हैं, ठीक है। 40 माइल्स पर आवर की स्पीड से मतलब 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये दौड़ सकते हैं। तो बेटा रेस में तो तुमको हरा देगा, कभी अगर हाथी पीछे पड़ जाए तो सीधे तो दौड़ना नहीं, वरना ये समझा आजा आजा पकड़ के दिखा। तुम लोगों की स्पीड जो रहती है वो 20 माइल्स पर आवर से ज्यादा नहीं होती, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन सिक्रीट कर लोगे तो 25 माइल्स, टेस्टोस्टेरोन कह रहा हूं, एड्रेनालिन सिक्रीट कर लोगे तो 25 माइल्स पर आवर हो जाएगी। वो पचास चालीस से 50 माइल्स पर आवर पे दौड़ता है वो, तो धर लेगा बीच में ही और सांड से उठा के ऐसे करेगा, क्यों क्या बोल रहा है <laughs> अगर मैं तो मजाक कर रहा था, तो सारे मजाक निकाल देगा। तो जब भी कभी हाथी पीछे पड़ जाए मेक श्योर क्रिस क्रॉस दौड़ो, ठीक है, आड़े टेढ़े दौड़ो। बेटा भेज दी निशा यादव, भेज दी भेज दी, ठीक है। इसके बाद आपका 12 अगस्त को, इस बार ये क्वेश्चन आया है, हाथी दिवस कब मनाया जाता है, 12 अगस्त को मनाया जाता है, और इसको विरासत पशु सन 2010 में घोषित किया गया। अगर कोई ये आपसे पूछ ले कि हेरिटेज एनिमल कौन सा है इंडिया का, तो हेरिटेज एनिमल आपके क्या है, हाथी है। अगर बात करी जाए पूरे वर्ल्ड की, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा हाथी बोत्सवाना कंट्री में, बोत्सवाना देश में, जो कि अफ्रीका का एक कंट्री है, देश में देखने को मिलता है। बट अगर बात करूं एशिया की, एशिया में सबसे ज्यादा एलिफेंट, सबसे ज्यादा हाथी आपके भारत में ही देखने को मिलते। क्लियर है? रितिका रानी बता देंगे, बता देंगे, अभी डट जाओ, ठीक है। तो एशिया में, एशिया में सबसे ज्यादा हाथी भारत में देखने को मिलते हैं, पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा हाथी बोत्सवाना देखने को मिलते हैं। फिर आपका एक लास्ट थिंग हाथियों के बारे में, प्रोजेक्ट टाइगर आपका 1992 में चालू किया। इसके तहत आपके, ठीक है, 34 एलिफेंट रिजर्व है, पहले 32 हुआ करते थे, अब 34 हो गए, ठीक है। इससे ज्यादा हाथी से कोई क्वेश्चन नहीं बना सकता वो।
क्लियर है? दूसरी चीज, भारत में सबसे ज्यादा हाथी कहां देखने को मिलते हैं? ठीक है, कर्नाटका में। अगर आपसे कोई पूछे इंडिया में सबसे ज्यादा हाथी कहां देखने को मिलते हैं, कर्नाटका में। और कौन सा नेशनल पार्क हाथियों के लिए सबसे ज्यादा फेमस है? या तो ऑप्शन में नागरहोल दिया होगा, नागरहोल नहीं दिया होगा तो पेरियार दिया होगा, बट मेक श्योर सबसे पहले ये ढूंढे नागरहोल। नागरहोल में सबसे ज्यादा हाथी देखने को मिलते हैं। Is that clear? Thailand में नहीं है बेटा। <laughs> तुम ओंग बाक मूवी देख के आई हो लग रहा है मेरे को। चलो, हाथी डैश का राष्ट्रीय पशु हाथी है, ठीक है, है? हाथी डैश का राष्ट्रीय पशु है, इंडोनेशिया, थाईलैंड, भारत, चीन। हाथी डैश का राष्ट्रीय पशु है, हाथी डैश का सब प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992, हाँ तो वही तो लिखा है 1992, 1992। चलो very good very good very good. Answer to this question will be Thailand, ठीक है। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया आपका सब कॉन्टिनेंट है, मतलब कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट भी नहीं बोल सकते, आइलैंड है, ठीक है, द्वीप है एक, ठीक है। और इंडोनेशिया का जो बेसिकली आपका क्या बोलते हैं नेशनल एनिमल जो है, राष्ट्रीय पशु जो है, वो है आपकी दुनिया की सबसे बड़ी छिपकली, जिसको हम बोलते हैं कोमोडो ड्रैगन, है ना। थाईलैंड का हाथी है, भारत का आप सभी को पता है बाघ, ठीक है। चीन का क्या है? चीन का क्या है? चीन का answer to this question will be Thailand. चीन का क्या है? चीन का, चीन का क्या है? चीन का, चीन का जल्दी बताए। व्हाइट एलिफेंट पाए जाते हैं स्विट्जरलैंड में। हम्म, हम्म। टाइगर लिखे ले, हो जा खुश, टाइगर लिख दिया, ले बाघ। और बता, दही बड़ा भी लिख दे, वेरी गुड, ठीक है। पांडा नहीं बेटा, पांडा बहुत सारे टाइप के होते हैं, व्हाइट पांडास, सफेद पांडा, ठीक है। और एक क्वेश्चन आया था जब ऑफलाइन होता था कि ये व्हाइट पांडा एक संस्था का लोगो है, उस संस्था का नाम क्या है? तो आप सभी को पता है ये किसका लोगो है, किसका लोगो है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। So this is your Komodo dragon, ये दुनिया की सबसे बड़ी छिपकली है। पहले डायनासोर हुआ करते थे एक टाइम पे, तो वो हुआ करती थी, अब जे मिल।
एलिफेंट की जगह टाइगर लिखे हैं, हाथी लिखा है बेटा, एलिफेंट का टाइगर कहाँ लिखे? हाथी डैश का राष्ट्रीय पशु है, ठीक है, तो elephant is the national animal of Thailand. ये भी तो क्वेश्चन बन सकता है कि हाथी कहाँ का है, जरूरी है भारत का ही पूछेगा तुमसे। तो this is the largest lizard, ठीक है, जहरीली नहीं होती, बट हाँ पास मत जाना अगर देख लो तो, क्योंकि अगर ये दो होती है तो शेर को भी निपटा देती है, ठीक है, क्योंकि अगर ये खड़ी हो गई तो तुम्हारी छाती के ऊपर ही आएगी, और जब वो इतनी सी नेक सी सी चुईया सी गेको जो तुम्हारी घर के ऊपर में मिलती है वो तुम्हारे प्राण छुड़वा देती है। जब तुम बैठे होते हो वॉशरूम वगैरह में, पॉटी वगैरह कर रहे होते हो बैठ के, और वो चलती हुई चले जाए तो आधी तो लोगों की रुक जाती है, तो इतनी बड़ी तो तुम्हारी तो आत्मा सुखा देगी, है ना। इसको आप जानते हो, इसको आप जानते हो, ठीक है। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन का है? Answer is World Wide Fund for Nature. पिछली स्लाइड पे, कौन सी पिछली स्लाइड पे, कहाँ बोल रहे हो? हाथी लिखा है, कहाँ लिखा है बाघ? ओ सॉरी, अच्छा प्रोजेक्ट टाइगर लिख दिया, प्रोजेक्ट एलिफेंट, प्रोजेक्ट टाइगर तो 1973 में है। ऐसा बोलो ना पिछली स्लाइड पे लिखे, मेरे को लगा इस क्वेश्चन में कहाँ दिख रहा है तुम्हें। चलो ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, पहला जो शिफ्ट हुई थी, मतलब पहली जो पेपर हुआ था इस बार का 2023 का, उसमें ये क्वेश्चन, मतलब ऐसा ऑप्शन यही नहीं थे, ऑप्शन तो इससे भी ज़्यादा सरल थे, मैंने ये ऑप्शन घुमा दिए। तो इनमें से सर्वाहारी कौन है? मतलब सर्वाहारी मतलब जो दोनों चीज को खा सके, सांप, गाय, भालू या शार्क। क्लास कब ऑफ होगी बेटा? मैराथन है। तो very good very good very good very good, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। Answer to this question will be, ठीक है, सी, भालू। तो भालू आपका कैसा है? सर्वाहारी है, ठीक है। ये आपका शिकार भी करते हैं, हंट भी करते हैं, ठीक है, और ये आपका बेसिकली हनी फ्रूट्स वगैरह भी खाते हैं। आपने मोगली देखा होगा, जंगल जंगल बाघ चली है, पता चला है चड्डी पहन के फूल खिलाया फूल खिलाया, तो वहां पे आपने उस भालू को कई बार वो शहद तोड़ते हुए देखा होगा, अगर आपने रियल में नहीं देखा हो तो। दूसरी चीज, आज मैं आप लोगों का एक बहुत बड़ा मिथ खत्म करना चाहूंगा, बिकॉज टीचर के साथ साथ, ठीक है, टीचिंग के साथ साथ ज़रूरी है मेरे समाज के लिए एक कर्तव्य है कि एक मिथ भी खत्म करूं, है ना। केवल पढ़ाना ही मेरी ड्यूटी नहीं है, बट मिथ बस ब्रेकिंग भी एक बहुत बड़ी ड्यूटी है।
अक्सर कार आपने बचपन में सभी लोगों ने, आप सभी लोगों ने, यू हैव स्टडीड और you have read the story और you have heard the story of Panchatantra, है ना। तो उसमें एक स्टोरी थी, दो दोस्त थे, जंगल से जा रहे थे, ठीक है। सडनली ए बैर केम और एक को बेसिकली पेड़ पे चढ़ना आता था, वो तुरंत ऊपर चढ़ गया, दूसरे को आता नहीं था, वो लेट गया ऐसे, क्योंकि उसके दादाजी ने बताया था कि आ, वो मरी हुई चीज़ को नहीं खाते, है ना, ऐसी कोई स्टोरी सुनी थी ना। तो let me make you clear one thing, कभी आप जंगल सफारी के लिए गए, बाई चांस भूल भटक गए और मतलब भटक गए अपने ग्रुप से, भालू अगर सामने से आ रहा हो, ठीक है, लेटने की कोशिश भी मत करना। Don't act like a fool और डोंट प्ले स्मार्ट। ये नहीं कि वो कहानी सुनी थी लेट जाओ सांस रोक ली। तो बेटा भालू को जंगल का पुलिस इंस्पेक्टर भी कहा जाता है, क्योंकि ये जिस जगह पे होता है उस जगह को बहुत देर तक इंस्पेक्ट करता रहता है, ढूंढता करता रहता है। तो तुम्हारी बॉडी पे आया, ठीक है, बॉडी पे आया और वो पता चला यहाँ चाटने लगा, यहाँ चाटने लगा, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव पार्ट होता है, पता चला ही, ओ, ही, ही, ही। क्योंकि ऐसा तो नहीं बताया था पंचतंत्र में तुम चाटते हो, ए, ये तो गलत बात है, चीटिंग कर रहे हो तुम, ठीक है, मजे ले लेगा। दूसरी चीज, वो दोस्त ऊपर चढ़ गया था पेड़ पे, क्यों? क्योंकि भालू को चढ़ना नहीं आता पेड़ पे, ऐसा ही सुना है ना। तो मेक श्योर ऐसा कुछ भी नहीं है, they are the good climbers. ज़्यादातर छत्ते आपके पेड़ के ऊपर ही लगे रहते हैं। तो अपनी बॉडी को इन्होंने ऐसे अडेप्ट किया है कि ये बेसिकली पेड़ की बाग को पकड़ के जैसे आप चढ़ते हो वैसे ये पेड़ के ऊपर चढ़ सकते। तो पता चला तुम लोग दौड़ के पेड़ पे चढ़ जाओ, वहां से चिल्ला अब आके दिखा, तो भालू भी क्या करेगा, मुंह में सीख डालेगा। पंचतंत्र, पंचतंत्र में ही सुनी थी ना ये तूने, है ना। हमारे यहाँ भी चलती है, हमारे यहाँ ये बताया गया था कि आदमी को ऐसा बताया गया है तो मजे ले लेना उसके, तू वहीं रहे, वहीं से धक्का दूंगा तेरे को, हड्डी वड्डी टूटेगी फिर तेरे को फाड़ के खाऊंगा। तो ऐसा करने की कोशिश मत करें। अभी आपने ये भी देखा रेड, ये पांडास को, दीज आर आल्सो, ये भी आपकी बेयर फैमिली को ही बिलोंग करते, ठीक है, कुमास रहते हैं, ठीक है, तो बेयर के सब टाइप है, तो ये भी पेड़ पे चढ़े रहते हैं। तो इनके जब एंसेस्ट्री पूरी पेड़ पे चढ़ी रहती है तो कहाँ को चिल्लाते रहते हैं भालू पेड़ पे नहीं चढ़ता है, नौटंकी कम करे भाई, नौटंकी ही करेंगे, क्या कर लोगे तुम, ज्ञान मत दिया करो हमें, नौटंकी कम करे। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा सेट एनसीएफ 2000, जो बिल्कुल ऐसे पढ़ा है ना तुम्हें, बिल्कुल वैसे, और तुम भी ऐसे ही टीचर बनना, तुम्हें कसम है ये कमेंट जिस, जिसने भी किया है। देखो बच्चों, आ से अनार होता है, ओके, अंगूर भी तो हो सकता है, नहीं, आ से अनार होता है और ऐसा अय्या भी होता है, ठीक है, और सा से सैया होता है। ऐसे ही पढ़ाई हो। अगर तूने करिकुलम में जो बोला है लर्न बाय फन, वो यूज किया और मैंने क्लास में देख लिया, मैं आके वहीं पे चटका दूंगा। निम्नलिखित पेडागोजी, निम्नलिखित में से कौन सा सेट एनसीएफ, इस बार पूछा गया क्वेश्चन है, एनसीएफ 2005 द्वारा निर्धारित ईवीएस पाठ्यक्रम में सुझाए गए छह विषयों में से चार का सही प्रतिनिधित्व करता है। और शुक्र मनाओ तुम्हें एलकेजी यूकेजी का नहीं बनाया, वरना वहां टीचर देखे होंगे यूट्यूब पे नचते हुए पढ़ा रहे होते, तो तुम्हें भी करना पड़ेगा, वहां स्कूल में नचना पड़ेगा। तो प्रैक्टिस करना चालू कर दो, नहीं आता तो कथक की क्लास जाके सीख लो, तो वहां पढ़ाना ऐसे अनार। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा सेट एनसीएफ 2005 के निर्धारित ईवीएस पाठ्यक्रम में सुझाए गए छह विषयों में से, आप सभी को बताएं there are total of six themes of EVS, तो इनमें से कौन कौन सा सेट है? पौधे, पशु, परिवार और भोजन सामग्री, ठीक है, परिवार और दोस्त, भोजन, पानी, यात्रा, चीजें जो हम बनाते हैं, भोजन सामग्री और पौधे, काम और खेल, भोजन सामग्री और यात्रा, ठीक है। तो plants, animals, family and food materials, family and friends, food, water and travel, things we make and do, food, material and plants, work and play, food, material and travel. तो वेरी गुड, हम नाच के नहीं पढ़ाएंगे, पढ़ाना पड़ेगा बेटा। आजकल टीचिंग बदल चुकी है, आजकल तुम मार भी नहीं सकते ना, चिल्ला भी नहीं सकते। अब वो स्टूडेंट देख, कल को तो मेरे को लग रहा है एनसीएफ ये इंट्रोड्यूस कर देगा कि अगर क्लास बोरिंग लग रही है स्टूडेंट को तो टीचर डांस भी करके दिखाए। जैसे जैसे आपकी जो एजुकेशन का लेवल है वो धीरे धीरे, भले ठीक है वो लोड कम कर रहा है, ठीक है, बट वो कंपटीशन भी ख़त्म कर रहा है, ठीक है। प्रोज एंड कॉन्स हर चीज़ के होते हैं। हमारे टाइम पे, ठीक है, हमारे टाइम पे बेसिकली कॉम्पिटिटिव फीलिंग थी, इनके टाइम पे कॉम्पिटिटिव फीलिंग ही नहीं है। ये क्या पास तो हो ही जाएंगे मैडम, तो कर ही देंगे, क्या पढ़ना है इतना। चलिए, तो very good answer to this question will be B. देखिए, there are total six themes of EVS and four sub theme, ठीक है। ये थीम कौन सी है? फैमिली एंड फ्रेंड्स, पहली चीज। अब कैसे याद करें, पहले ये समझो याद कैसे करें। देखो, एक दिन हमारा दोस्त, कैसे याद करें, छह थीम होती। एक दिन हमारा दोस्त हमारे घर पे आया, तो हमने उसे किससे बोला, परिवार वालों से मिलाया, है ना। परिवार वालों ने पूछा ये तुम्हारा कौन है, तुमने उससे अपना संबंध बताया, ठीक है। तो परिवार और संबंध, ये पहली थीम है, इसकी फिर सब थीम होती है। अब परिवार और संबंध बताया, ठीक है, तो बेसिकली सब थीम में क्या क्या है, ठीक है, संबंध बताया आपने, है ना, कि ये हमारा दोस्त लगता है। तो उन्होंने दोस्त से पूछा लुका छुपी खेलेगा, ठीक है, तो दोस्त ने बोला नहीं, स्कूल का होमवर्क कर लेते पहले, उसके बाद खेलते। तो वर्क एंड प्ले, ये सब थीम है। फिर वो दोस्त तुमसे पूछने लगा यार तेरे यहाँ फूल पत्ते तो बढ़िया लगे, तीसरा ये सब थीम है प्लांट्स। और उस दोस्त ने देखा कि तुम्हारे यहाँ कुत्ता पला हुआ है, क्योंकि यार कुत्ता तो बड़ा शानदार है, तो ये सब थीम है चार। तो फैमिली एंड फ्रेंड्स, परिवार और मित्र, ये आपकी पहली थीम है और इसकी ये सब थीम है। अब वो हमारे घर आए ही गया तो हमारे घर वालों ने उससे पूछा बेटा खाना खाओगे, ठीक है, हमसे पूछा बेटा खाना खाओगे, हम थे थोड़े जलील के सम के इंसान, कि आंटी जी खा लेंगे, तुमको क्या लग रहा था मना करेंगे, नहीं खा के जाएंगे पूरा। तो खाना दिया हमको, अब खाना खाया तो पानी भी, प्यास भी लगेगी, तो पानी पिलाया हमको, ठीक है, खा पी लिया तो उसने हमको अपने घर का पूरा मुआयना करवाया, ठीक है, तो घर दिखाया, शेल्टर दिखाया अपना, ठीक है। उसके बाद बेसिकली हम गए क्या घूमने के लिए, बाहर घूमने के लिए। अब घर से बाहर भी तो जाएंगे, तो घर से बाहर हम निकले, काहे पहिया पहिया यात्रा करते, यात्रा करते करते हमारी चप्पल गई टूट, तो हमने पकड़ लिया मोची, that is things we make and do. तो these are the all the themes of EVS. Clear है, याद हो गई स्टोरी की तरह याद कर लो सारी। परिवार और मित्र, तो एकदम हमारा मित्र हमारे घर पे आया, हमारे परिवार वाले ने पूछा क्या लगता है तुम्हारा, गर्लफ्रेंड है बॉयफ्रेंड है, यूं कि नहीं ब्रो है हमारा, ब्रो कोड चल रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद ये अभी सब थीम की बात हो रही है, ठीक है, तो संबंध बता दिया, तो फिर तुमने बोला कि खेले, उसने कहा नहीं पहले स्कूल का होमवर्क कर लेते फिर खेलते। फिर उसने बोला यार तेरा फूल तो बड़े शानदार और तेरा कुत्ता भी शानदार है, तो प्लांट्स एनिमल, ये हो गई सब थीम। फिर खाना खाया, पानी पिया, ठीक है, फिर घर दिखाया, फिर उसके बाद पहिया पहिया घूमने निकले, चप्पल गई टूट, मोची से हमने सही करवा लिया। साउंड प्रॉब्लम, अब ठीक है साउंड। चलो, एनईपी के अनुसार पर्यावरण विज्ञान को शिक्षा के अभिन्न अंग के रूप में शामिल करने का मुख्य कारण क्या है? विद्यार्थियों को उनके परिवेश के प्रति जागरूक करना, छात्रों को पर्यावरण के मुद्दों से अवगत कराना, छात्रों को भविष्य के पर्यावरणीय खतरों के लिए तैयार करना, छात्रों को पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण का मूल्य सिखाने के लिए। बताइए, answer to this question will be, यूट्यूब पे दिल कहाँ से आ रहा है सर? अब जी हमें कैसे पता होगा भाई दिल कहाँ से आ रहा है, हमें तो बस ये पता है बिजली का बिल कहाँ से आ रहा है, दिल कहाँ से आ रहा है वो हमें भी नहीं पता। छह थीम, चार सब theme, very good. A A A A A making student aware of their environment. चलिए एनीबॉडी एल्स, और कोई, और कोई भाई जल्दी से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है इस बार पूछा गया। तो according to NEP what is the main reason for including environmental science as an integral part of education? चलिए तो basically answer to this question will be, ठीक है, कि बेसिकली एनईपी का मुख्य कार्य क्या था अभी समझाता हूं, ठीक है। आंसर अभी इसका क्या है पहले ये समझ लो, to teach student the value of protection and conservation of the environment. Answer is D. Now अब समझो पहले एनईपी। देखो एनईपी आप सभी लोगों ने पढ़ी होगी, ठीक है। एनईपी के पहले आपके पहली डिफरेंट आपके वो चल रहे थे, ठीक है, पॉलिसीज चल रही थी 1968 की, 1986 की। फाइनली आपका 29 जुलाई 2020 को, ठीक है, यूनियन कैबिनेट ने आपका पारित कर दिया क्या, NEP, that is national education policy of India, ठीक है। साथ ही साथ में ये डिसाइड हुआ यहाँ पे कि जो आपका मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी थी, ठीक है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट एचआरडी, कई बार आपने दूरदर्शन पे ऐड देखा होगा, ministry of HRD human resource development, उसका नाम चेंज करके क्या कर दिया जाए, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कर दिया जाए। इतना क्लियर है पहले, इतना क्लियर है, इतनी कहानी क्लियर है? हिंदी का क्लास कब होता है बेटा? हिंदी का क्लास वैसे तो एक बजे से होता है, बट आज मैराथन है तो शायद मंडे से होगा। चलो इसके बाद जो यहाँ पे बेसिकली मॉडल चलता था ten plus two, ten plus two जो मॉडल चलता था, इसको आपने बांट दिया five plus three plus three plus four. अब ये five plus three plus three plus four क्या है, ठीक है, ये आपके बेसिकली डिवाइड किए गए चार स्टेज में, ठीक है। मूलभूत चरण फाउंडेशन स्टेज, जिसमें आपने क्या किया, तीन साल की तो आपकी रखी आंगनबाड़ी, और फिर फर्स्ट और सेकंड क्लास रखी दो साल की प्राइमरी की। फिर आपकी थी प्रिपरेटरी स्टेज, प्रारंभिक चरण, जो कि आपकी थर्ड से फिफ्थ क्लास की थी। यहां पे आपको क्या करना था, तीन से आठ साल तक के बच्चों को बेसिकली एक्टिविटीज लर्निंग पे, ठीक है, अभी जो बहुत सारे बोलते हैं ना मेरे से आके, ए आप नाटक बहुत करते हो, तो तीन से आठ साल के बच्चों को आपको एक्टिविटीज कर करके, गाना गा गा के, ठीक है, एक सर भी देखेंगे, कह दो ना प्लस टू, कह दो ना माइनस टू, ठीक है, तो ऐसे एक्टिविटीज कर करके पढ़ाना पड़ेगा। और यहाँ बेसिकली थर्ड से फिफ्थ में आपके बेसिकली इंक्लूड हो जाएंगे क्या, speaking, reading, writing, physical education, language, art, science, maths, ये सारी चीज। इसके बाद आती है आपकी क्या, दैट इज मिडिल स्टेज, मध्य अवस्था, ठीक है। मिडिल स्टेज में आप क्लास सिक्स से लेके एट्थ को कवर करते हो और जो छात्रों की एज रहती है यहाँ पे वो ग्यारह से तेरह रहती है। यहाँ आपको बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट, अब बेसिकली आपको अभी थर्ड से फिफ्थ क्लास में आप क्या कर रहे हो, ठीक है, थ्योरीज वगैरह पे फोकस नहीं कर रहे हो। अभी हम किसी भी बच्चे को ये नहीं बोलते कि भाई इसकी डेफिनेशन रट के आओ, रोट लर्निंग करो, मतलब यहाँ पे हम बेसिकली उसको उसके एक्सपीरियंस से ही सिखा रहे हैं, मतलब कंस्ट्रक्टिविज्म से सिखा रहे हैं कि कंस्ट्रक्ट करो अपनी नॉलेज को। बट यहाँ पे हम थोड़ा सा स्टूडेंट पे थोड़ा सा जोर डालते हैं कि भाई उसे कंसेप्ट समझ में आए, चीज़ें क्या है। और फिर आपकी सेकेंडरी स्टेज जो कि नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की रहती है, ठीक है, जिसमें आपको बेसिकली कईयों सारे multiple sub divisionary subject choose करने का ऑप्शन मिलता है। अब जो आपका एनईपी था, एनईपी का बेसिकली जो मेन रोल था वो ये था to value of protection and conservation of environment. ये आपकी एनईपी में साफ साफ लिखा हुआ है कि आपको एक तो ये पता होना चाहिए कि आपकी पर्यावरण में कौन कौन सी चीज अमूल्य है, ठीक है, और किस किस का कैसे संरक्षण किया जा सकता है। ऐसा हम आपको क्यों सिखा रहे हैं? कल को सपोज करो न्यूक्लियर वॉर हो जाए, ठीक है, एक जगह की आबादी चटक गई, तो तुम्हें एटलीस्ट पता तो होना चाहिए कि वो रेडिएशन आया तो उससे कैसे बचे। अब तुम्हें पता ही नहीं है, वहां खड़े हो ऐसे मुंह में सीख डाल के, अरे रेडिएशन वेडिएशन कुछ नहीं होता, ये सब चोचले हैं, ऐसे ही साइंस वाले पागल बनाते रहते। चार दिन बाद मुंह से खून की उल्टी आ रही है, ठीक है। तो when student are prepared well for future environmental hazard they will be able to cope with them, ठीक है। तो मेन आपका क्या था, क्यों सिखाया जा रहा है आपको एनवायरमेंट की प्रोटेक्शन और कंजर्वेशन हो एनवायरमेंट का। हाँ मिल सकता है, मिल जाएगा, टेंशन मत लो। चलिए, राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा की रूपरेखा 2005, ये भी इस बार का पूछा गया क्वेश्चन है। इसकी समझ से प्राप्त होती है मानवतावाद पे, ठीक है, आचरण पे, या फिर रचनावाद पे, या संगत संज्ञात्मक क्या है, संज्ञानात्मक सिद्धांत, कॉग्निटिव थ्योरीज पे।
अरे ओ मेरे लालो, एक तो ये जो तुम लोग बोलते रहते हो पेपर टू में ईवीएस, जय हो, तुम ही हो स्टूडेंट, किताब तुम ही पे, क्यों नहीं देखते किताब खोल के? कौन से तुम्हें चैप्टर में ईवीएस अलग से दिख रही है? एनसीईआरटी में जो आपकी साइंस की एनसीईआरटी है उसमें अलग से कोई ईवीएस नहीं है, ठीक है, अलग से कोई ईवीएस नहीं है, ठीक है। उसमें बेसिकली आपके क्या कुछ टॉपिक है वेस्ट वाटर मैनेजमेंट, वो आप जरूर मान सकते हो, एनवायरनमेंट आपकी वाटर साइकिल, नाइट्रोजन साइकिल वो है। कल भी मेरे से एक लड़की आके पूछी हो कि सर पेपर टू की ईवीएस कौन पढ़ाएगा? गजब, तुम्हें ये नहीं पता क्या कर रहे हो। चलो अगला, तो answer to this question will be, आपकी जो लर्निंग होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, ठीक है, कंस्ट्रक्टिविज्म, ठीक है, मतलब आप खुद से ही चीजों को एनालाइज करें, ठीक है, और बेसिकली सीखे, तो कंस्ट्रक्ट करें अपनी बेसिकली नॉलेज को, तो कंस्ट्रक्टिविज्म होनी चाहिए अकॉर्डिंग टू एनईपी 2005। प्रत्येक मधुमक्खी के छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है, कुछ नर मधुमक्खियां और अनेक श्रमिक मधुमक्खियां होती है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? श्रमिक मधुमक्खियां मकरंद की तलाश में इधर उधर उड़ती है। नर मधुमक्खियों के पास करने के लिए पास करने के लिए कोई काम नहीं होता। रानी मधुमक्खी अंडे देती है, श्रमिक मधुमक्खियां मादा होती है। ये भी इस बार का पूछा गया क्वेश्चन है। फर्स्ट सेकंड थर्ड सही है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ सही है, केवल फर्स्ट सही है, या फिर फर्स्ट और सेकंड सही है। In English every bee hive has one queen bee, a few male bees and many worker bees. Which of the following statement is or are true? Worker bees fly around in search of nectar. Male bees do not have any work to do. The queen bee lays egg. Worker bees are female. Answer to this question will be very good. B will be the right answer. All the statements are true. ठीक है, तो पहली चीज, ठीक है, worker bees flies around in search of nectar. देखिए जो भी काम है, काम हमेशा ये मादा ही करती है। आपने बेसिकली सोसाइटी में देखा होगा कि जो बेसिकली ज्यादातर काम कर रही हैं घर वगैरह का काम, हाइव क्या है, घर है, तो घर का मोस्टली, घर के अंदर का काम मोस्टली मादाएं करती है, बट यहाँ पे घर के बाहर का काम भी मादा ही करती है, ठीक है। Male bees do not have work to do, ये छत्ते में बैठे रहते हैं, इंतजार कर रहे हैं कब रानी बुलाएगी, कब न्यूपशियल डांस करेगी, कब हमें मौका मिलेगा, और कुछ नहीं कर रहे, खा रहे पी रहे, ठीक है। एक बार छत्ते से निकल गए, इनको पता नहीं है ये छत्ते में जीवन भर नहीं घुस पाएंगे, भूखे प्यासे मर जाएंगे बाहर, ठीक है। क्वीन भी ले एग्स यही करती है, और कौन से मंथ में करती है?
हेलो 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 हेलो, अब आ रही है? अब आ रही है, अब आ रही है, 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 आ रही, आ रही। चलो, तो ये स्लाइड जो थी इसमें ये बताया 1500 से 2000 अंडे देते, ठीक है, 70% पॉलिनेशन, ठीक है, प्रजनन जो है वो पौधों का वो मधुमक्खियों द्वारा होता है। लाल और नारंगी रंग नहीं देख सकती, ठीक है। तो let us suppose अगर मैं चार आपके सामने ऐसे फूल दे दूं, ठीक है, गेंदा, गुलाब, कमल, गुलदाउदी, तो इनमें से कौन से बेसिकली फूल पे मधुमक्खी जाएगी?
अगर मैं चार ऐसे ऑप्शन दे दूं, गेंदा, गुलाब, कमल, गुलदाउदी, मतलब मैरीगोल्ड, ठीक है, आपका गुलाब दैट इज रोज, ठीक है, लोटस या फिर chrysanthemum. I have told you that कि honey bee cannot see red and orange color. Now let us suppose CTET have made a question, CTET ने क्वेश्चन बनाया है, इन चार में से किस फूल पे हनी बी मधुमक्खी नहीं जाएगी? तो वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। तो गेंदे का रंग कैसा होता है? नारंगी, थोड़ा नारंगी दिखेगा नहीं तो इस पे नहीं जाएगी। गुलाब कैसा होता है? लाल होता है, नहीं जाएगी, ठीक है। गुलदाउदी में अलग अलग वैरायटीज मिलती है, ठीक है, सफेद भी मिलता है, ठीक है, पीला भी मिलता है, लाल भी मिलता है, तो लाल वालों पे नहीं जाएगी। कमल आपके अलग अलग वैरायटी इसमें मिलते हैं, तो कमल पे जा सकती है, गुलदाउदी पे जा सकती है। ओ सॉरी, कमल आपका ऑरेंज रहता है, ठीक है, इस पे भी नहीं जाएगी, गुलदाउदी पे जाएगी, बट रेड वाले पे नहीं जाएगी, याद रखना, रेड और ऑरेंज वाले पे। अब ये बोल रहा हूं, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक विद्यालय में ईवीएस पढ़ाने के उद्देश्यों में से एक प्रतिनिधित्व करता है? भाई देखो, पहली चीज तो तकनीकी शब्द नहीं यूज करते, परिभाषा नहीं यूज करनी, छोटी क्लास का बच्चा है, ठीक है। फिर से तकनीकी शब्द आ गया तो इसको तो वैसे ही गलत कर दो, ठीक है। शिक्षार्थियों को उन पुस्तक के बाद, भाई छोटी क्लास का बच्चा, आप उसे एमबीबीएस की तो किताब नहीं पकड़ा सकते, ठीक है, उससे बोल लो चक दे पट्टे नब्बे गिल्ली, कल मुझे चाहिए तू डॉक्टर बना हुआ, ठीक है, वो तुम्हें ऐसे देख रहा होगा पागल हो गया मास्टर। तो विद्यालय में शिक्षार्थियों को अनुभव को बाहरी दुनिया से जोड़ना, आपकी ईवीएस की जो किताब है उसे जब आप चैप्टर वाइज पढ़ोगे तो बेसिकली यही देखते हो कि सारी चीज को इधर से उधर कनेक्ट किया गया है ना, कि ये चीज, ठीक है, अपने भाई बहनों से पूछो, अपने दोस्तों से कंसल्ट करो, बाग में जाओ, ठीक है, किसी झुग्गी झोपड़ी में जाके पता करो, तो बेसिकली अपनी बेसिकली रियल लाइफ एक्सपीरियंस से कनेक्ट करना है, ठीक है। आगे क्लास में बढ़ने से पहले एक चीज आपको बता दूं, कहां गया, ठीक है भाई, आपकी कल 10 बजे, कल 10 बजे सुबह CTET जुलाई 2023 संस्कृत संपूर्ण पेडागोजी की क्लास है, तो जो संस्कृत के स्टूडेंट है वो आना ना भूले, ठीक है। और आपका सुबह सुबह 10 बजे तो ये हो गई, फिर रात में आपका बेसिकली पेडागोजी की क्लास है, ठीक है, कल कल रात 10 बजे, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं।
तो कल रात 10 बजे, ये कल रात 10 बजे की है, जिनको सीडीपी पढ़नी है और जिनको पेडागोजी पढ़नी है किसकी, बेसिकली संस्कृत की, वो कल सुबह 10 बजे, ठीक है, मिले आपके चैनल पे। वापस आ जाओ क्वेश्चन पे, ठीक है। चलो, ईवीएस पाठ्यक्रम में 6 विषयों के आसपास संचरित पौधे और जानवरों को जानबूझकर विषय में शामिल किया गया है। परिवार और मित्र में एक को छोड़कर इस समावेशन के कारणों के रूप में निम्नलिखित सभी को उद्धत किया जा सकता है, वह कौन सा है? सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में पौधों और जानवरों का पता लगाने में छात्रों की मदद करना, यह दर्शाने के लिए कि मनुष्य कैसे हैं एक दूसरे के साथ घनिष्ठ संबंध साझा करें, यह उजागर करना कि कैसे कुछ समुदायों के जीवन और आजीविका विशिष्ट जानवरों या पौधों से निकटता से जुड़े हुए हैं, छात्रों को एक विज्ञान से पौधे और जानवरों को समझाने में सक्षम बनाना, ठीक है। इंग्लिश में क्वेश्चन ये आपसे बोल रहा है कि in the EVS syllabus structure around 6 themes plants and animal have concisely been included in the theme, ठीक है। Plants and animals are the sub theme, family and friends are the theme. All of the following could be cited as the reason for this inclusion except one. मतलब बाकी सारे रीजंस माने जा सकते हैं, ये हो सकता है इसको यहां रखने का, बट एक रीजन नहीं है, वो क्या है वो आपको फाइंड आउट करके निकालना है। To help the student to locate plants and animal in a social and cultural context, to highlight how human share a close relationship with each other, to highlight how the lives and livelihood some communities are closely connected with a specific plant or animals, to enable a st-, uh, student to understand plants and animal from a science. बताए एआरएस वाले ईवीएस की पढ़ाई कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते, क्यों नहीं कर सकते। चलिए, answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर होगा, देखिए ईवीएस जो खुद में सब्जेक्ट है, इट इज एन इंटीग्रेटेड, ये एकाकीकृत, ठीक है, आपका सब्जेक्ट है जिसमें आपका एनवायरमेंट, एसएसटी और साइंस जोड़ दिया गया ऑलरेडी, ठीक है। थर्ड से फिफ्थ क्लास का बच्चा है जिसे आप ईवीएस पढ़ा रहे हो, इसके बाद तो ईवीएस देखने को नहीं मिलेगी। फर्स्ट से सेकंड में ईवीएस होती नहीं है, वहां आप ईवीएस बेसिकली लैंग्वेजेस और मैथमेटिक्स के थ्रू समझाते हो, ठीक है, कि जब तुम मार्केट जाते होगे, ठीक है, तुम वहां से 4 केले खरीदते होगे, 3 केले तुमने है ना लड़की को दे दिए, तुम्हारे पास कितना बचा, तुम क्या हे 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 हे, है ना, लड़की सुन के तो मुंह पे खुशी आ जाती है बहुत सारे लोगों की।
तो थर्ड से फिफ्थ क्लास में ईवीएस है। तो पहली चीज, to enable student to understand the plants and animal from a science, नहीं, हमें उसकी साइंटिफिक थिंकिंग को नहीं डेवलप कराना है, हमें उसके एक्सपीरियंस शेयर करवाने हैं कि उसको कितना पता है, उसकी नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कराना है। अभी आपको एनईपी दिखाई थी कि मिडिल स्टेज में हम थोड़ी सी एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज देना चालू करेंगे, मतलब साइंस रिलेटेड इंफॉर्मेशन उसे समझाना चालू करेंगे, ठीक है। वो होगी आपकी मिडिल अवस्था में, जब वो सिक्स से एट्थ क्लास में आ जाएगा, ठीक है। अभी आप उसकी बेसिकली क्या कर रहे हो, ठीक है, कि उसे अपने सराउंडिंग से कितना सीखने को मिल रहा है। तो D will be the right answer. निम्नलिखित में से कौन कच्चे तेल पेट्रोलियम का उत्पादन करता है? 2019 को क्वेश्चन है ये, और ये 2021 में भी आया है, ठीक है, जब ऑनलाइन हुआ था, ठीक है। और ये बहुत सारे लोगों का गलत होता है। आंसर क्या है? बॉम्बे हाई पश्चिम बंगाल, असम उड़ीसा, गुजरात तमिलनाडु, बिहार बॉम्बे हाई। हिंदी में कर लिया करो क्वेश्चन सर जी, बेटा हिंदी में छात्रों को एक विज्ञान से पौधों और जानवरों को समझाने में सक्षम बनाना, हिंदी में तो पूरा एक्सप्लेनेशन दे दिया तुम्हें, उसके बाद भी तुम कह रहे हो हिंदी मास्टर, ये मास्टर हिंदी पढ़ा ले। चलो answer to this question will be, ठीक है, गुजरात एंड तमिलनाडु, ठीक है। तो बॉम्बे हाई से निकलता है, ठीक है, असम से निकलता है, उड़ीसा से नहीं निकलता, ठीक है, गुजरात से निकलता है, तमिलनाडु से निकलता है, बिहार से नहीं निकलता, बॉम्बे हाई से निकलता है, ठीक है। तो भारत में कच्चा तेल कहां कहां से मिल रहा है? आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, गुजरात, राजस्थान, तमिलनाडु और कृष्णा गोदावरी डेल्टा से, ठीक है। भारत में राजस्थान कच्चे तेल का सबसे बड़ा उत्पादक है। बात करी जाए अगर विश्व की, विश्व में आपका अमेरिका सबसे बड़ा उत्पादक है, भारत में आपका राजस्थान कच्चे तेल का सबसे बड़ा उत्पादक है। अगर बात करी जाए रिफाइनरीज की, तो भारत में हाल फिलहाल में तेईस है, एक चौबीस भी बन के तैयार हो चुकी है, बस उसका इनॉग्रेशन वगैरह होना, उसकी डेट आएगी, ठीक है। तो अभी हाल फिलहाल में करंट में वर्किंग तेईस रिफाइनरीज है पूरे भारत में, जिसमें से चार चार रिफाइनरीज आपकी गुजरात और असम में। तो अगर आपसे कोई पूछे कौन से स्टेट में सबसे ज्यादा रिफाइनरी है, तो आप बताओगे चार चार रिफाइनरी है असम और गुजरात में, ठीक है। भारत की सबसे पुरानी रिफाइनरी दिगबोई असम में है, और भारत की सबसे, भारत की नहीं, विश्व की सबसे बड़ी रिफाइनरी जामनगर गुजरात में है, जो कि रिलायंस इंडस्ट्रीज ओन करती है। क्लियर है? क्लियर है? हाँ जी बेटा अंकित जी, क्लियर है, ठीक है। तो याद रखना भारत में कच्चा तेल कहां कहां से मिलता है? आंध्रा, अरुणाचल, असम, फिर गुजरात, राजस्थान, तमिलनाडु, कृष्ण गोदावरी डेल्टा।
सो, बच्चों आपके बीच में एक मैम और सर आ रहे हैं आपके लिए, ठीक है, एक बहुत important information. Sir ma'am please.
Hello everyone, thank you very much sir. So जैसे सर ने बोल, तो रीज़न क्या है मैं सबसे पहले वो बताती हूँ।
Sir आप भी
मेरा नाम है Manisha. I hope everyone is doing fine. Sunita, Asha, I hope everyone is doing good. So मेरा रीज़न ये है आने का कि आप लोग एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं सर, ठीक है, ctet आप एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है, बट साथ के साथ अड्डा चाहता है कि आप अपनी स्किल भी बहुत इम्प्रूव करें, ठीक है, आप एक्स्ट्रा अर्निंग अर्न करें। तो हम स्किल अड्डा आपके लिए एक बहुत अच्छा कोर्स लेके आ रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट वर्कशॉप्स हम आपके लिए कर रहे हैं जिसको आप अड्डा की वेबसाइट पर जाके जिनमें एनरोल कर सकते हैं। सर एक बार वेबसाइट खोलेंगे अड्डा की?
जी मैम।
सो, अभी मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप कोर्सेज में
देखो सिंपल सा मैम ये बता रही है तुम्हें पैसे कमाने की निंजा टेक्निक, सिंपल सा, ठीक है, घुमा घुमा फिरा के बात नहीं कर रहा, पैसे कमाने की निंजा टेक्निक, पढ़ते रहो पैसे कमाते रहो।
राइट टेक्निक आप चुनिए कौन सी चाहिए, राइट। सो मैं आपका पर्सनली वर्कशॉप लूँगी पावर पॉइंट से रिलेटेड कि कैसे आप you know power point skill सीख सकते हैं, साथ के साथ उसके साथ आप अर्निंग कैसे अर्न कर सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो वर्कशॉप होने वाली है आज और कल, टाइमिंग रहेगा छः बजे से साढ़े सात बजे, राइट। एनरोल करने के लिए आपको अड्डा की वेबसाइट पे जाना है, ऑल कोर्सेज में जाके आपको स्किल डेवलपमेंट सिलेक्ट करना है। इतने सारे कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल हैं, जो भी आपको टेक्निक, आपको जो भी स्किल सीखनी है आप उसके उसमें एनरोल कर सकते हैं। मेरा कोर्स जो है वो आपको एम एस ऑफिस में जाके ये आपको मिलेगा। थ्री नाइन्टी नाइन का कोर्स है, ठीक है, बट अगर आपको अच्छे डिस्काउंट चाहिए तो यूज़ सर का कोड। सर एक बार अपना कोड वापस, राइट, आपको कोड यहाँ लगाना है, सर का कोड लगाना है एंड आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा।
Y seven nine.
उसके अलावा और भी फाइनेंशियल यू नो लिटरेसी के रिगार्डिंग भी हमारी क्लासेस होने वाली है, तो आपको जिस कोर्स में इंटरेस्ट है आप उस कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। आज वर्कशॉप जो है छः से साढ़े सात बजे है, I hope.
First of all let me tell you first one thing, there are different different verticals of Adda. Ma'am is from different vertical, she is not in the teaching. तो अभी से खुशी और लड्डू मत बनाओ, आप तो मैम पढ़ाएंगी, ये नालायक हो।
<laughs> अगर पढ़ना है तो शाम को सेशन में मिलते हैं, आज और कल जो सेशन होने वाला है उधर मिलते हैं, ठीक है। Thank you so much, thank you so much everyone and all the best. Thank you so much sir.
Thank you. चलिए, सो हाँ जी, सो ये याद रखना, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो दिग्बोई आपकी ओल्डेस्ट है, जबकि अगर हम बात करें किसकी, आ, जामनगर की, जामनगर पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी रिफाइनरी है गुजरात में। चलिए, तो ये इंग्लिश में लिखा हुआ है सेम चीज, ठीक है, वो तो आप पढ़ लोगे। निम्नलिखित में से पक्षियों के एक समूह का चयन करें जिसका प्रत्येक सदस्य वस्तु को चार गुना स्पष्ट रूप से, चार बार नहीं, चार गुना। बेसिकली इन पक्षियों के समूह को हम बोलते हैं क्या, द बर्ड्स ऑफ प्रे, चार गुना, ठीक है। इन पक्षियों के समूह को हम बोलते हैं बर्ड्स ऑफ प्रे। और बर्ड्स ऑफ प्रे के बारे में बताया गया है कि जो इंसान जो होते हैं, जो दो मीटर की दूरी से सांप देख सकते हैं, वही ये बर्ड्स ऑफ प्रे, शिकारी पक्षी, बर्ड्स ऑफ प्रे को हिंदी में हम बोलते हैं शिकारी पक्षी, ठीक है, आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं। तो दोनों के बीच में जो डिफरेंस निकला है वो मिलता है कितना, दैट इज, फिर से आवाज नहीं आ रही, अरे वो बीच में है, वो पुरानी है, आवाज नहीं आ रही। तो answer to this question will be very good. चील पतंग नहीं, पतंग, अरे मेरे काकाओं पतंग नहीं होती, बाज। चलो, उपख्यानात्मक अभिलेखों में से, ठीक है, बातों में किन बातों से बचना चाहिए, ठीक है, what should be avoided in anecdotal records, ठीक है। बाप रे बाप, उपख्यानात्मक कैसे पढ़ लेते हो यार हिंदी मीडियम वाले बच्चों, तुमको शत शत नमन। ये मेरे दो बार तो जीभ लड़खड़ा गई बोल रहे हो उपख्यानात्मक, ये तो ऐसे ऐसे नाम देते हैं ना हिंदी में, समबाहु विषमबाहु, ऐसा लगता है महिषासुर के दो बेटे पैदा हो गए हो। वृद्धांत्र, बायोलॉजी पढ़े आत्मा कब जाती है, सिंपल सा बोलना होता है, बच्चे पैदा करने वाला नहीं, जरायुज अंडायुज। बट फिर भी यार हिंदी मीडियम तुम लोगों को मेरी तरफ से सल्यूट है भाई, कैसे पढ़ लेते हो यार इतना खतरनाक, जीभ दो बार मुड़ गई मेरी। उपख्यानात्मक सिंपल सा बोल देते एनेक्डोटल, ठीक है। तो एनेक्डोटल रिकॉर्ड उपख्यानात्मक अभिलेखों में किन बातों से बचना चाहिए? मुख्य रूप से समस्याग्रस्त स्थितियों की पहचान करना, निर्णय के बयान करना, ताकत और कमजोरियों की पहचान करना, बच्चे की रुचि और संबंध आदि के क्षेत्रों की पहचान करना। इन इंग्लिश, ठीक है। Anecdotal, what should be avoided in anecdotal records? Identify mainly problematic situations, making statement of judgment, identify strength and weakness, identify child areas of interest and relationship.
कसम से उपख्यानात्मक बोलने में दो बार जीभ मुड़ गई मेरी। उपख्यानात्मक। चलो answer to this question will be, क्या चीज अवॉइड करें। देखिए आप सभी ने पढ़ा होगा एक तो क्या पोर्टफोलियो और एक पढ़ा होगा एनेक्डोटल, ठीक है। आप लोग, ठीक है, आप जब स्कूल में टीचर बनते हो तो हर बच्चे का एक पोर्टफोलियो तैयार करते हो। उस पोर्टफोलियो के अंदर बेसिकली उस बच्चे ने जितनी भी वो आपकी जनरल एक्टिविटीज़ कर रहा है, मतलब कोई गेम में फर्स्ट आया, ठीक है, कोई पार्टिसिपेट किया उसने, ठीक है, आ, क्या बोलते हैं, आ, पोस्टर मेकिंग में पार्टिसिपेट किया, ऐसे राइटिंग में पार्टिसिपेट किया, आपने मॉडल मेकिंग में पार्टिसिपेट किया, तो वो सारी चीज़ का फोटोग्राफ लेके आप पोर्टफोलियो के अंदर इंट्रोड्यूस कर देते हो। फिर आप क्या करते हो, इस पोर्टफोलियो को, ठीक है, जब आपकी क्लास से बच्चा पास हो जाता है तो आप इस पोर्टफोलियो को दूसरे सेक्शन के टीचर को हैंड ओवर कर देते हो, तो इससे उस टीचर को मदद मिल जाती है और ये पता लग जाता है कि ये बच्चा किस में बढ़िया है, ठीक है। तो ये तो होता है पोर्टफोलियो। एनेक्डोटल, ठीक है, जिसको हिंदी में क्या बोल रहे थे, उपख्यानात्मक। ये क्या है, ये बेसिकली, ठीक है, इसमें हम बच्चों के मेन एक स्पेसिफिक एक्टिविटी को देखते हैं जो कि बेसिकली बिहेवियरिज्म, ठीक है, मतलब थोड़ा सा इमोशनल बिहेवियर से जुड़ी रहती है। हो सकता है कि आपकी क्लास में कोई बच्चा हो, ठीक है, जिसके मतलब कभी आपके परसेंटेज बहुत अच्छे आते थे, आज उसके परसेंटेज एकदम से कम आ रहे, तो माइट भी ये चांसेस उसके अंदर कोई इमोशनल बिहेवियर्स में कोई चेंज आया हो, मतलब हो सकता है घर में कोई आर्थिक स्थिति आ, सही नहीं रही हो या फिर घर में कलेश हो रहे हो, ठीक है। तो बेसिकली ये आपका रिलेट करता है किससे, एक तो आपका इमोशनल उससे अटैचमेंट से, प्लस ये स्पेसिफिक स्पेसिफिक एक जब एनेक्डोटल पढ़ते हो तब आप यहाँ जनरल एक्टिविटीज होती है, यहाँ स्पेसिफिक एक्टिविटी को रिकॉर्ड किया जाता है। तो एक तो इससे आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस पता लगती है, ठीक है, ये रखना है आपको। Identify children area of interest, आपको एरिया ऑफ इंटरेस्ट जब आपको उसकी वीकनेस पता लगेगी तो आप क्या नए नए तरीके निकालोगे, किसके लिए, उसकी हेल्प करने के लिए। तो एरिया ऑफ इंटरेस्ट आपको पता होना चाहिए कि भाई इसकी कहाँ रुझान है, रिलेशनशिप मतलब किसके साथ कैसी दोस्ती है, किसको ज़्यादा अच्छे से शेयर कर पाता है, ये सारी चीज़ को पता कर पाते हो। But making statement of judgement, वो क्लास में क्या स्टेटमेंट दे रहा है, ये सारी चीज़, मेकिंग मैनी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन, ये सारी चीज़ आपको एनेक्डोटल में, उपख्यानात्मक में नहीं करनी है। ए और B will be the right answer. मतलब मुख्य रूप से समस्याग्रस्त स्थितियों की पहचान करना, निर्णय के बयान रखना, ठीक है, इन दोनों को आपको एनेक्डोटल अभिलेख में नहीं डालना है, बाकी आप सारी चीज डालोगे।
EVS for class third to fifth is a subject area which integrate the concept and issues of, पहला ऑप्शन है the concept and issues of science, the concept and issues of science, social studies and environmental education, the concept and issues of social science and science, the concept and issues of science and environmental education. ठीक है, तो कक्षा थर्ड से पांचवी तक के ईवीएस एक ऐसा विषय क्षेत्र है जो एक विज्ञान की अवधारणा और मुद्दों को एकीकृत करता है। विज्ञान, सामाजिक अध्ययन और पर्यावरण शिक्षा की अवधारणाएं और मुद्दे, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान की अवधारणाएं और मुद्दे, विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की अवधारणाएं और मुद्दे। तो very good, answer to this question will be integral है किस किस का, साइंस, एसएसटी और एनवायरमेंटल एजुकेशन का। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है, ठीक है, एक ईवीएस के लिए, मतलब एनवायरमेंटल स्टडीज के लिए। EVS is a subject taught from class first to fifth. EVS for classes first and second EVS is taught through language and mathematics. कक्षा फर्स्ट और सेकंड के लिए ईवीएस को भाषा और गणित के माध्यम से पढ़ाया जाता है। For classes second, third, fourth issues and concerns of EVS are taught through language and mathematics. कक्षा सेकंड, थर्ड, फोर्थ के लिए ईवीएस के मुद्दे और सरोकारों को भाषा और गणित के माध्यम से पढ़ाया जाता है। ठीक है, for classes first and second concern and issues of EVS are taught through science and social science. कक्षा एक और दो के लिए विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के माध्यम से ईवीएस की चिंता और मुद्दों को पढ़ाया जाता है। बताइए, very good, answer to this question will be B, कि आपका जो भाई फर्स्ट और सेकंड क्लास में ईवीएस इंट्रोड्यूस नहीं किया गया, ईवीएस को वहां पे हम लैंग्वेज और बेसिकली आपका किसके थ्रू पढ़ाते हैं, मैथमेटिक्स के थ्रू। ठीक है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ में आपका इंट्रोड्यूस किया गया, फिर फिफ्थ से आपका सिक्स के बाद से आपका ईवीएस हटा दिया गया, वहां से आपकी साइंस चालू हो गई। Who build the Golconda fort, Golconda का किला किसने बनाया? ठीक है, चोल वंश, चालुक्य वंश, काकतीय वंश या पल्लव वंश। ठीक है, answer to this question will be मजदूर ने। इनने तो पैसा भरा था, बनवाया इन्होंने, बनाया थोड़ी था। तो 23 का very good answer to this question will be C. 1200 ईस्वी में, 1200 एडी में, ठीक है, आपका काकतीय वंश ने इस पे बेसिकली क्या किया, ठीक है, बनाया। उसके बाद आपका रानी रुद्रमा देवी इनके सक्सेसर, फिर आपका शाही डायनेस्टी, फिर अबुल फजल, फिर सॉरी फिर मुगल, फिर आपका एक और आए थे बीच में, और फिर आपके अंग्रेज आए थे। ठीक है, तो इन लोगों ने आपका राज किया। नेक्स्ट थिंग is, नीचे दो कथन दिए गए हैं, विकल्पों में से सही उत्तर चुने। लेखा उस स्थान का नाम होता है जिसका उपयोग भेड़ बकरियों को रखने के लिए किया जाता है। लेखा की दीवारें पत्थर और शिलाओं को एक दूसरे पर रखकर तैयार की जाती है। कथन एक और कथन दो दोनों सत्य है, दोनों असत्य है। पहला सत्य है, दूसरा असत्य है, दोनों, पहला सत्य है, दूसरा, सॉरी, पहला असत्य है, दूसरा सत्य है।
तो very good, very good, very good. Answer to this question will be A B C D, दोनों ही कथन सत्य, ठीक है। कि आपका below are the two statements given कि Lekha is the name of the place of which is use for keeping sheep and goats, ठीक है, सही बात है। चांगपा लोग अपनी जो जानवर है वो रखते हैं किसमें, इसके अंदर में। The walls of Lekha are prepared by keeping stone on rock on one other, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अगर आप लेखा की इमेज देखोगे, ये आपका रेबो है, ये आपका चांगपा जनजाति का शेल्टर है, ठीक है, जो कि याक से बना रहता है। ये आपका क्या है, लेखा है। तो ये बेसिकली पत्थर से बना है, एक के ऊपर एक पत्थर रखे, यहाँ पे आपका बेसिकली गेट लगा दिया जाता है, तो इसके अंदर भेड़ बकरियां डाल दिए जाते। तो answer to this question will be A. Next thing is, पक्षी अपना घोंसला क्यों बनाते हैं? विभिन्न शिकारियों से बचने के लिए, मिलन का आनंद लेने के लिए, खराब मौसम से बचाव के लिए, या इनमें से कोई भी नहीं। Why do birds build their nest? Lodhi वंश गुरुदेव, लोधी वंश था ही नहीं उधर, लोधी कैसे आ जाएंगे अरुणाचल में, अरुणाचल सॉरी आंध्र प्रदेश में। मैं जाती हूँ सर, बाय बाय। जाती हूँ मैं, जल्दी है क्या, पढ़ ले बेटी। चलिए very good, answer to this question will be, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, D will be the right answer. पक्षी अपना घोंसला बनाते हैं बेसिकली अंडे देने के लिए, और कोई इनका कोई पर्पस नहीं। तो अंडे देने के लिए सीधी सी बात है, डाल पे आपका अंडा तो दिया जाएगा नहीं कि डाल पे अंडा दे दिया, तुम नीचे से जा रहे हो, ऊपर से अंडा लुढ़कता हुआ चट्ट तुम्हारे ऊपर बोल जाए। तो इंग्लिश और हिंदी के दोनों क्वेश्चन साथ में दिखाया करो बेटा। कईयों क्वेश्चन बड़े होते हैं, फिर वो क्या फॉन्ट साइज घट जाता है, फिर दिखते नहीं है, फिर सब बोलते दिख तो है नहीं रहा, ठीक है, तो क्या करूँ, वो अलग अलग स्लाइड पे दिखाने पड़ते। कौन सा जानवर अपना आश्रय नहीं बना सकता? पक्षी, सांप, खरगोश या चूहे। बैड वेदर भी तो हो सकता है, नहीं बेटा, ठीक है, बैड वेदर से बचने के लिए वो कहीं पे भी शेल्टर ले सकते हैं, वो ट्री के ऊपर शेल्टर ले सकते हैं, वो तुम्हारे घर में शेल्टर ले सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे भी उनके बचने की जगह दिखेगी वहाँ शेल्टर ले लेंगे। अब ये थोड़ी कि वो इंतजार करेंगे कि खराब होगा मौसम, बीच रास्ते में अगर कहीं फंस गए तो ये थोड़ी है कि उड़ के जाएंगे, कहीं पे भी रुक जाएंगे वो। सर जी मेरा कमेंट शो हो रहा है? हाँ जी। तो answer to this question will be very good. सांप कभी भी अपना शेल्टर नहीं बनाते, ये बेसिकली शेल्टर यूज करते हैं जो कि आपका चूहे और खरगोश वगैरह, ऊदबिलाव वगैरह जो बिल कर देते हैं, उसी के अपना शेल्टर की तरह यूज करते हैं, अपने घर की तरह यूज करते हैं। नेक्स्ट थिंग इज, कौआ, सॉरी, कौन सा पक्षी सबसे अधिक ऊंचाई पर घोंसला बनाता है? कौआ, लकड़ी, लकड़ी चोच, कुछ भी।
कठफोड़वा, बतख या भारतीय रॉबिन। सर आप बिहार ना गए, तुम्हारी क्लास लिख देता। किंग कोबरा तो बनाता है। किंग कोबरा बेटा आंचल रानी वो एकमात्र ऐसा सांप है जो घोंसला बनाता है, बट वो पागल बनाने के लिए, ठीक है। उसका घोंसला बर्ड्स जैसा दिखता है, वो उसमें बैठा रहता है, तो कोई दूसरा सांप ये समझता है कि ये बर्ड का घोंसला है, ठीक है। तो जैसे ही दूसरा सांप उसके अंदर जाता है वो तुरंत ऐसे निकलता है, क्यों हिला डाला ना धप्पा, मजे ले लेता उनके। चलो answer to this question will be, ठीक है, देखिए कौन सा पक्षी सबसे अधिक ऊंचाई पर घोंसला बनाता है, ठीक है। अगर नॉर्मली इसका आंसर देखें तो आप कौआ लगाओगे, वैसे आंसर है, वैसे आंसर है नन ऑफ these, क्योंकि सबसे ऊंचाई पे, सबसे ऊंचाई मतलब हम सुपरलेटिव डिग्री की बात कर रहे हैं, सबसे ऊंचाई पे आपका घोंसला बनता है पहाड़ों पे, और पहाड़ों पर घोंसला एक ही पक्षी बनाता है, वो होता है बाल्डेड ईगल, गंजा चील। बट चूंकि आपका ईवीएस में आपका कौआ बताया गया है, तो पेड़ की सबसे ऊंचाई पर या फिर सबसे ऊंची टहनी पर, तो पेड़ की सबसे ऊंची टहनी पर आपका घोंसला बनाता है आपका कौआ, तो A will be the right answer. Next thing is, महिलाएं पुरुषों से कमजोर होती है, यह एक मिथक है, वैज्ञानिक तथ्य है, रूढ़िवादिता है या अंधविश्वास है। आपका फेवरेट वर्ड कौआ, और क्या, मेरा तो फेवरेट है ही। सर आप अन्ना हो या ब्रदर हैं? अन्ना हो या ब्रदर मतलब ये अन्ना चौबीस घंटे चौकन्ना। क्या एनसीईआरटी में दिया है? हाँ एनसीईआरटी में दिया है कि पेड़ की डाल पे सबसे ऊंचा घोंसला बनाता है। Stereotype, very good very good very good, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। Answer to this question will be it is a myth, ठीक है। Womens are weaker than the man, ठीक है, ये स्टीरियोटाइप थिंकिंग नहीं है, ये आपका मिथ है जो कि कई जनरेशन से चली आती है। स्टीरियोटाइपिक थिंकिंग क्या होती है? वैसे तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, womens are weaker than men scientifically. Scientifically अगर हम देखें तो वुमेन्स आपकी जो बॉडी डिजाइन है वो ऐसा नहीं बनाया गया है कि उतना लेवल का लोड और प्रेशर झेल सके जितने लेवल का लोड और प्रेशर आपका मेल की बॉडी झेल सकती है। इसलिए आपने देखा होगा मैराथन, वेट लिफ्टिंग जब भी ओलंपिक्स में होती है, वुमेन्स की बिल्कुल आधी हो जाती है, मतलब आधी की भी आधी हो जाती है। तुम लोग दौड़ रहे होते हो चौंसठ किलोमीटर की मेंस, ठीक है, फीमेल दौड़ रही होती है बारह से पंद्रह किलोमीटर की मैराथन।
तुम लोगों को वेट लिफ्टिंग में दिया जाता है 440 किलो उठाना है, इन लोगों को दे दिया जाता है कितना, ठीक है, 165 किलो उठा दो भाई, तो आधी का आधा हो जाता है। तो scientifically it is true, but हम यहाँ साइंटिफिक फैक्ट्स नहीं घुसेड़ेंगे, ठीक है, बिकॉज हमें साइंटिफिक फैक्ट घुसेड़ दोगे तो समाज पे आपका गलत असर पड़ेगा इसमें, ठीक है। स्टीरियोटाइप क्यों नहीं है ये समझ लेते हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये लगता है स्टीरियोटाइप होना चाहिए, रूढ़िवादिता होना चाहिए। अब समझो, नमस्ते सर कैसे आप, स्टीरियोटाइप क्या होता है, रूढ़िवादिता। देखो मैं तुमसे अगर ये बोलता लड़की ये काम कर ही नहीं सकती, लड़की शर्ट पहन के नहीं घूम सकती, मैं मान ही नहीं सकता लड़की शर्ट पहन के घूमने, मान ही नहीं सकता। तुरंत एक लड़की आती शर्ट पहन के, ओ मास्टर ये क्या है, शर्ट है शर्ट। फिर मैं अगर बोलता लड़की जीन्स नहीं पहन सकती, मैं मान ही नहीं सकता, लड़की जीन्स पहनाती। तो ये this thinking, this approach is known as रूढ़िवादिता, कि मैं जो ये बोलता हूं कि जो काम लड़के कर सकते हैं वो लड़की कर ही नहीं सकती। यहां मैंने ये नहीं बोला है कि है ना लड़की वो काम नहीं कर सकती, लड़की आपकी, ठीक है, जो औरत होती है वो मर्द से थोड़ी सी कैसे होती है, पुरुष से कमजोर होती है। ये वैसे तो साइंटिफिकली सही है, बट साइंटिफिक फैक्ट मैं आपकी स्टडीज में नहीं लाऊंगा, मिथक। क्लियर है, ठीक है। तो ctet ने ये क्वेश्चन दिया था, this is the question of 2019, ठीक है, ऑफलाइन पेपर जुलाई शिफ्ट। बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे मास्टरों ने इसका आंसर यही बताया था, रूढ़िवादिता। आके बोल रहे चैलेंज है, ctet को बदलना पड़ेगा। मैंने कहा, मैं कह रहा भाई साहब नहीं है, रूढ़िवादिता सोच अलग होती है कि लड़की खेल नहीं खेल सकती, लड़की पहाड़ नहीं चढ़ सकती, लड़की बाइक नहीं चला सकती, लड़की आ, लड़का नहीं घुमा सकती है। तो ये सोच है आपकी रूढ़िवादिता, ठीक है। ये तो एक नॉर्मल मिथ है। उर्फी, उर्फी, हाँ वही उर्फी जावेद, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट थिंग इज, है वापस से रिपीट कैसे हो गया? अच्छा अच्छा, इंग्लिश में। भारतीय रॉबिन अंडे कहाँ देता है? ठीक है, इंडियन रॉबिन जिसे आप हिंदी में कलचड़ी बोलते हो, पेड़ की चोटी पर घोंसला बनाता है, गीली मिट्टी का गड्ढा करके उसमें घोंसला बनाता है, बिलो के अंदर बनाते हैं या फिर बिटवीन स्टोन।
अरे तो कोई बात नहीं है, सारी चीजें अपन अगली क्लास में कर देंगे, कल की क्लास में। अरे हाय निभा ठाकुर, कमजोर होती है तो बर्थ कैसे देती है? आए अब ये बोली मेरी एक बच्ची, बोली तो कमजोर होती है तो बर्थ कैसे देती है, और वो इसलिए बोली क्योंकि उसने एक व्हाट्सएप का फैक्ट पढ़ा, एक फेसबुक यूनिवर्सिटी का फैक्ट पढ़ा कि जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है वो इतना दर्द झेलती है जितना दर्द दुनिया में कोई नहीं झेल पाता, और ये दर्द जो होता है वो आठ बड़ी हड्डियों के टूटने के बराबर होता है। ऐसा ही पढ़ा है ना? हैं, यही पढ़ा है ना? सच्ची सच्ची बताना, यही फैक्ट पढ़ा ना? चलो, answer to this question will be between the stone. ठीक है, पत्थरों के बीच में घोंसला बनाते हैं। साथ ही साथ एनसीईआरटी ने बताया इनका मुंह अंदर से लाल होता है। तो अगर कोई पूछे ऐसा आपका कौन सा पक्षी है जिसका मुंह अंदर से लाल होता है, तब आप बताओगे Indian robin. Next thing is, भोजन में पोषक तत्वों को बनाए रखने के लिए खाने से पहले यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए फलों और सब्जियों को काटने के बाद धो ले। ठीक है, भोजन को अधिक पकाना, चावल और अनाज को ढेर सारे पानी में धो ले, चावल या अनाज को उसी पानी में पकाए जिसमें भिगोए गए हो। To retain nutrients in the food before eating one should make sure to wash fruit and vegetable after cutting them, overcook the food, wash rice and cereals in a lot of water, cook the rice or cereals in the water in which they are soaked. Yes sir, it's true. नहीं, this is entirely false. WhatsApp university और फेसबुक यूनिवर्सिटी पढ़ना छोड़ दो। There are pain scale, medical science में पेन स्केल्स होती है। बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं, ठीक है, जैसे जैसे कि स्पाइनल एट्रेशिया नंबर वन पे, जितना दर्द इसमें होता है ना उतना कोई सोच भी नहीं सकता। ठीक है, चीखें छूट जाती है, इंजेक्शन लगने के बाद भी दर्द होता है। दूसरा कैंसर, तीसरा आपका क्या बोलते हैं गाल ब्लैडर स्टोन या फिर किडनी स्टोन। कभी किसी को हो ना स्टोन, उससे पूछना दर्द क्या होता है। जो प्रेगनेंसी का पेन होता है वो सेवन्थ स्केल पे आता है मेडिकल साइंस में। तो ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी और फेसबुक यूनिवर्सिटी के पोस्ट होते हो कि माँ जो होती है वो इतनी महान होती है, माँ महान होती है नो डाउट, बट कुछ भी अर्जी फर्जी। अब तुम क्या करोगे, तुमने तो सीख लिया ये, तुम चार लोगों को जाके सिखा दोगे, वो चार लोग चार लोग को बताएंगे। किसी दिन अगर अच्छे खासे आदमी के हत्थे चढ़ गए वो मजे ले जाएगा, बेइज्जती कर देगा उसकी, गवार पढ़ते पढ़ते है नहीं, फालतू का मोबाइल चला रहे। तो एटलीस्ट आप लोगों के पास जो फेसबुक यूनिवर्सिटी और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के डाटा आते हैं उसको कंफर्म करने के लिए गूगल दिया हुआ है।
चलो हाँ जी, तो इसका आंसर तो दो कहाँ, तो very good. Wash wash fruit and vegetable after cutting them, over cook the food, wash rice and cereals in a lot of water, cook the rice. Answer to this question will be A, कि फलों और सब्जियों को काटने के बाद धो ले। A will be the right answer. Mapping वाले ज्यादा आए थे 2022 में, वो भी हैं इसमें, चिंता मत करो, करीबन 10 सवाल है मैपिंग के। भोजन में पोषक तत्व, अरे ये बार बार में रिपीट कैसे हो रहे हैं यार। मिशन जिसमें गांधी जी के चश्मे का लोगो और नारा एक कदम स्वच्छता की ओर, स्वच्छ भारत मिशन, निर्मलता अभियान, अपूर्ण स्वच्छता अभियान, सशक्त भारत मिशन। सर जी मेरी भी सुन लो, आंचल रानी तुम कमेंट कर लो, मेरी आंखों में आ जाएगा नजर तो वो सुनाई दे जाएगा, बाकी तुम लोग क्या बोल रहे हो मेरे को सुनाई थोड़ी दे रहा है। आफ्टर कटिंग लिखा है ना, हाँ तो भोजन में पोषक तत्वों को बनाए रखने के लिए देखो फलों और सब्जियों को काटने के बाद धो ले, ठीक है, आफ्टर कटिंग काटने के बाद धो ले, ये सही है। भोजन को अधिक पकाए, इससे तो आपकी क्या हो जाएगी, बहुत सारे प्रोटीन वगैरह डीनेचर हो जाएंगे। चावल और अनाज को ढेर सारे पानी में धो ले। देखिए चावल अनाज के साथ प्रॉब्लम ये है, अगर आप ढेर सारा पानी यूज करोगे तो एक तो आप वाटर लॉस कर रहे हो, जल हानि कर रहे हो, दूसरी चीज जो वाटर सॉल्युबल विटामिन होंगे वो डिसॉल्व होके निकल जाएंगे, ठीक है। चावल या अनाज को उसी पानी में पकाए जिसमें वो भिगोए गए, ठीक है। अगर आप उस टाइम उसे धो रहे हो, बेसिकली उस पानी में अगर आप यूज कर रहे हो तो वो गंदा पानी होगा, आपने वॉश किया और उसी में ही आप पका रहे हो, तो ये नहीं कर सकते आप। कटिंग से पहले वॉश करना चाहिए, हाँ तो करना चाहिए ना, तो वो होना भी तो चाहिए ऑप्शन में। अभी ऑप्शन के हिसाब से दोगे कि कुछ भी दोगे? हाँ तो answer to this question will be Swachh Bharat mission, A will be the right answer, ठीक है। तो स्वच्छ भारत मिशन जो कि आपका पीएम मोदी ने चालू किया था। तो बिहार शिक्षक भर्ती भाई कंप्लीट कोर्स फिर से बता दे रहा हूँ, वाई सेवन नाइन फोर आपका कोड है, आपको फ्लैट सेवेंटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो प्राथमिक शिक्षक वन फोर नाइन नाइन में, उच्च माध्यमिक वन नाइन फोर नाइन में, और तीनों का कॉम्बो टू टू नाइन नाइन में, ठीक है। इसकी किताब क्लासेस छः तारीख से चालू होने वाली है। एक प्रकार का पौधन जिसमें पोषण के स्वपोषी और विषमपोषी दोनों प्रकार होते हैं। सुंदरी का पौधा, राइजोबियम, अमरबेल या फिर मटका संयंत्र, मटका संयंत्र या फिर आप घटपर्णी बोल सकते हो।
तो ऐसा प्लांट जो ऑटोट्रॉफिक भी है, स्वपोषी भी है और परपोषी भी है, ऐसा प्लांट जो स्वपोषी, क्या हो गया उस क्वेश्चन में, क्या दिक्कत होगी? रुको। भोजन में पोषक तत्वों को बनाए रखने के लिए खाने से पहले यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए। ठीक है, to retain nutrient in the food before eating one, before eating one should make sure wash fruit and veg. अरे ओ नालायक हो, क्वेश्चन पढ़ो। To retain nutrient in the food, ठीक है, before eating one should make sure to, आपको खाना खा रहे हो, है ना, समझो आप लॉजिक समझो, आप लोग खाना खा रहे हो, ठीक है, आपको खाना खाने से पहले, आपको खाना खाने से पहले, ठीक है, क्या पता होना चाहिए अपने भोजन के बारे में। Let us suppose तुम, मेरा होटल है, मेरा होटल है, तुम लोग मेरे यहाँ खाना खाने आए हो, अभी तुम लोग भूखे हो, तो तुम्हें क्या पता होना चाहिए मेरे होटल के बारे में कि ये अच्छे से साफ सफाई करके काटा है इसने कि नहीं काटा है, कि गंदा पानी में ही डाल दिया है, कि जिसमें भिगोया हुआ था उसको निकाला भी नहीं, साफ भी नहीं किया, उसी पानी में बना के दे दिया है, क्या पता होना चाहिए। क्वेश्चन रॉन्ग, क्वेश्चन रॉन्ग नहीं है, थिंकिंग रॉन्ग है, समझो इसे। क्वेश्चन क्या कह रहा है, to retain nutrient in the food, यहां लगा दिया कॉमा, बिफोर ईटिंग, खाने से पहले, one should make sure to, हमें यह पता तो होना चाहिए कि मैं होटल में गया हूं कि नाली के पानी से उसने धो रखा है कि काय के पानी से धो रखा है। D is the correct answer. D नहीं होना चाहिए। कुक the rice और cereal in the water in which they are soaked. वाह, ठीक है, पहले तुम चावल को थोड़ा सा साफ करती हो, उसके बाद फिर आप सोक करते हो। आपने पहले ही डाला, सोक कर दिया और उसी में आपने पका दिया। ऑप्शन गलत नहीं है बेटा, ctet का क्वेश्चन है ये, ऑप्शन नहीं गलत है, बस वो है कि उनकी लिखने की लैंग्वेज अलग है, ठीक है, वो लैंग्वेज गलत यूज करी है जिसकी वजह से तुम कंफ्यूज कर रहे हो। चलो हाँ, तो answer to this question will be D will be the right answer. ठीक है, ये जो पौधा है ये इंसेक्टिवोरस है, कीट भक्षी है, तो ये हेटेरोट्रॉफ भी हो गया, परपोषी भी हो गया, क्योंकि ये नाइट्रोजन के लिए कीड़े पे डिपेंडेंट है। और यही जो आपका घटपर्णी का पौधा है ये फोटोसिंथेसिस भी करता है, प्रकाश संश्लेषण भी करता है, तो ये ऑटोट्रॉफिक भी हो गया, स्वपोषी भी हो गया, तो इसका पोषण कैसा हो गया, मिश्रित पोषण हो गया, दोनों का मिला जुला रूप हो गया। D will be the right answer. विश्व में बाघ की कितनी उप प्रजातियां पाई जाती हैं? ये मेरा बनाया हुआ क्वेश्चन है जो कि मैं भी आ सकता है।
ठीक है, क्योंकि बाघ का आपके पास चैप्टर है, ठीक है, क्लास फिफ्थ एनसीईआरटी में बाघ के बारे में काफ़ी अच्छी चीज़ बताई गई है, तो माइट बी पॉसिबल आपसे बाघ से रिलेटेड एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये हाँ, लैंग्वेज गलत लिखी गई है, बट वो कहना ये चाहता है कि आपसे कि जब खाना खाने से पहले अगर आप कहीं पे भी गए हो या फिर घर में ही खाना खा रहे हो तो मेक श्योर आपका जो सब्जियां वगैरह है वो आपकी अच्छी तरह से धुली होनी चाहिए। तो very good, answer to this question will be no. ठीक है, तो there are total of nine प्रजाति, नाइन स्पीशीज ऑफ बाघ, और नाइन में से जो सबसे बड़ी स्पीशीज होती है बाघ की, सबसे बड़ी, वो आप बताओगे वो होती है कौन सी? साइबेरियन टाइगर, साइबेरियाई बाघ। तो Siberian tiger is the largest species. अगला क्वेश्चन, शरीर के संरचनात्मक घटकों के निर्माण के और रखरखाव के लिए निम्नलिखित में से किस पोषक तत्व की आवश्यकता होती है? देखो, तुम में से बहुत सारे लोग जिम जाते होंगे या फिर तुम में से बहुत सारे लोग स्पोर्ट्स में रहे होंगे। कौन कौन रहा है जिम जाता है या फिर स्पोर्ट्स में रहा है? ये आठवीं बार गलत हुआ तो कितनी बार तो समझा है, नौ बाघ की स्पीशीज है जिसमें सबसे बड़ा बाघ साइबेरियन टाइगर है, कितनी बार समझा है? तो तुम में से बहुत सारे लोग जिम जाते होंगे, ठीक है, तो तुम्हारी जिम में एक मैडम जी और एक सर जी आते होंगे जो कि आपका उसके सामने खड़े होके काय के वो जो शीशा होता है उसके सामने खड़े होके, तो मैडम जी डॉली दिखा रही रहती है, सर जी डोला दिखा रहे होते हैं। तो ये जो डॉली डोला है ये बॉडी का स्ट्रक्चर है, और बॉडी के स्ट्रक्चर को बनाने में जो काम करता है मेनली बिल्ड और रिपेयर में, बिल्ड एंड रिपेयर, बनावट एवं मरम्मत में ये कौन करता है? That is protein. ये एनर्जी सोर्स है, ऊर्जा स्रोत, ठीक है। वसा भी आपका एनर्जी सोर्स है, ऊर्जा स्रोत है, और सबसे ज्यादा ऊर्जा आपको वसा से ही मिलती है, ठीक है। फाइबर आपका बेसिकली डाइजेशन में मदद करते हैं, पाचन में, ये आपका मोशन बनवाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कीड़ों को खाने के लिए पेड़ के तने में छेद करता है? गौरैया, कौआ, ताम्रकार या फिर कोई भी नहीं। सर कितने बजे तक क्लास चलेगी? टोटल 75 क्वेश्चन है, इतने ही बना पाया पूरी रात भर में सोच सोच के। मैडम को दिखती नहीं, कौन सी मैडम? वॉइस प्रॉब्लम। मेरी आवाज आ रही है दोस्तों? आवाज की दुनिया के जादूगरों, तो very good, answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है डी, कोई नहीं। मैंने बोला है make a hole of in tree trunk to eat insect, कीड़े खाने के लिए, कीड़े खाने के लिए जो छेद करता है, कईयों बार बताया, वुड पैकर करता है, कट फोड़वा करता है, और ठीक है छेद को, छेद को नेस्ट की तरह, घोंसले की तरह, घोंसले की तरह यूज करता है ताम्रकार, या फिर इसी को आप बोलते हो बसंत गौरी, या फिर साइंस में इंग्लिश में इसी को आप बारबेट भी बोलते हो, ठीक है। तो घोंसले के लिए नहीं पूछा, कीड़े खाने के लिए पूछा, ठीक है। तो कीड़े खाने के लिए वुडपैकर, घोंसले के लिए कटफोड़वा, वो सॉरी बारबेट या फिर कॉपर स्मिथ, बसंत गौरी। जानवरों के बारे, जानवरों के बारे में बहरे होते और इनके पैर नहीं होते। व्हेल और डॉल्फिन अपने भोजन का पता प्रतिध्वनि के माध्यम से लगाती है। मेंढक और ताड़ नहीं है, ताड़ का लिख देते, ताड़, टोड केवल पानी में रहते, सरीसृप रेंग सकते। तो कौन सा कथन गलत है? काजल मैम आज आपको चढ़ा नहीं रही, काजल मैम क्यों चढ़ाएंगी भाई मेरे को? <laughs> अबे राक्षसों को चढ़ाया नहीं जाता, राक्षसों से लोग खौफ खाते हैं। जैसे कि यहाँ पे यूट्यूब पे बहुत सारे लोग आके बैठ जा बोल जाते हैं ना, अरे कुछ भी पढ़ा रहा है। यही जब ऑफलाइन क्लास होती थी ना तो चू नहीं निकलती थी लोगों की, ऐसे देख रहे होते थे। उनसे पूछो समझ में आ गया। दैत्य, दैत्य देखा होगा ना, दैत्य रावण वाला, रा, वो मावर रामायण वाला, वैसे ही दिखते थे ऑफलाइन क्लास में। चलो very good, answer to this question will be मेंढक, मेंढक और टोड ये आपके केवल पानी पे रहते नहीं, एम्फीबियंस है, उभयचर है, पानी और जमीन दोनों पे रह सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट थिंग इज, दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप कौन सा है? ब्लैक माम्बा, किंग कोबरा, जालीदार अजगर और एनाकोंडा। मेंढक पानी जमीन दोनों पे रहता, वो तो टोड भी रहता भाई, कौन सी बहुत बड़ी बात है। टोड बट कीचड़ में ज्यादा पसंद करता है। सर बोलूँ तो आप ताड़ू का जैसे लगते, ताड़ू का नहीं दाड़ू का। अबे साउथ वाले मेरे से इंस्पायर होके मेरा गेटअप लेके घूम रहे हैं, तुम लोगों को क्या पता। उनने एक बार सपनों में मेरे को देख लिया था तो बोले नंडरकन नागड़ मन मांग दड़ते, हमारा भाई असली भाई है वंशज।
चलो very good. Answer to this question will be, देखो क्वेश्चन पूछा गया दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप कौन सा है। देखो सांपों में सबसे लंबा सांप जो होता है वो जालीदार अजगर होता है, बट अजगर जहरीले नहीं होते। तो सबसे लंबा जहरीला सांप जो होता है पूरी दुनिया में किंग कोबरा होता है। ब्लैक माम्बा सबसे तेज सांप होता है, फास्टेस्ट होता है, सबसे तेज। अगर आपसे कोई पूछे, कोई क्वेश्चन करे कौन से सांप बच्चे देते, जनरली आपने सांपों को देखा होगा अंडे देते हुए, ठीक है, बट कुछ सांप ऐसे भी होते हैं जो बच्चे देते हैं। कोबरा, नाग, ठीक है, करेत, रेटल स्नेक, खड़खड़ सांप, खड़खड़ खड़खड़, और रसल्स वाइपर, या फिर केवल वाइपर, क्योंकि वाइपर बहुत सारे टाइप के होते हैं, दुबोइया। तो कौन सा सांप अंडे देता है? अंडे देता है, बट ओ सॉरी बच्चे देता है। आंसर क्या लगाओगे? Sea snake, sea snake, sea snake, बहुत बढ़िया। बट ऑप्शन में तो सी स्नेक है ही नहीं। अब क्या करोगे, नचोगे वहां पे खड़े होके, ये हम तो सी स्नेक पढ़ के आए थे, मजे ले लिए कुछ, खड़े हो गए वहां। अरे ओ काकी श्रद्धा शुक्ला, आपने ही तो बताया था ब्लैक माम्बा जहरीला होता है। फिर से सुन ले, पांच पॉइंट बता रहा हूं। दुनिया का सबसे बड़ा सांप जालीदार अजगर, ठीक है। दुनिया में सबसे जहरीला सांप जमीन पे की बात करी जाए अंतर्देशीय टाइपन, इनलैंड टाइपन, और पूरे अर्थ की बात करी जाए हाइड्रोफिस, जो कि आपका सी स्नेक है, मतलब समुद्र में रहता है, ठीक है। अगर बात करी जाए भारत में सबसे जहरीला, भारत में सबसे जहरीला कौन सा है? करेत। जहरीले सांपों में, अब देखो ये तीन जहरीले बता दिए मैंने, ये दुनिया का सबसे जहरीला है, ठीक है, ये पूरी पृथ्वी का सबसे जहरीला है, और ये भारत का सबसे जहरीला है। ये कौन है? इनलैंड ताइपन, अंतर्देशीय ताइपन। ये कौन है? हाइड्रोफिस, समुद्री सांप। और ये कौन है? करेत। अब मैंने बोला जहरीले सांपों में सबसे लंबा सांप कौन होता है? कोबरा, नाग, king cobra, not cobra, king cobra. King को हमेशा बड़ा आदमी बोला जाता है, तो किंग कोबरा सारे जहरीले सांपों में सबसे लेंथ में सबसे लंबा होता है, इसलिए उसे किंग बोला जाता है। ये थोड़ी है कि वो सांपों का राजा है। पीडीएफ कहाँ मिलेगा? भवानी बाबा पे, ठीक है, टेलीग्राम चैनल हमारे नाम से सर्च कर लो।
खड़कर और वाइपर जहरीला है क्या सर जी? जलवे खींच जाएंगे, मजे मत ले लेना। दुबई है तुम्हारा घोड़ा पचाड़ सांप है, बहुत जहरीले है। जहरीले नहीं है, पप्पी दे गए तो नचते फिरोगे। चलो इनमें से बताओ, इनमें से कौन सा सांप आपका अंडे देता है? ठीक है, याद रखना जो वाइपर फैमिली होती है, वाइपर फैमिली अंडे कह रहा हूं, बच्चे देता है। जो वाइपर फैमिली है वो हमेशा बच्चे देने के लिए फेमस है। ये अंडे नहीं देते, ये बच्चे पैदा करते हैं। ठीक है, चाहे पिट वाइपर हो, चाहे आपका रसल वाइपर्स हो, चाहे अदर वाइपर्स हो। ठीक है, तो वाइपर फैमिलीज की स्पेशलिटी रहती है कि ये आपका अंडे देते हैं, अंडे अंडे निकल, ये आपका बच्चे देते हैं, बाकी सारे सांप आपका ज्यादातर अंडे देते हैं। क्लियर है? नाग और किंग कोबरा अलग अलग है। हाँ, नाग और किंग कोबरा अलग अलग है। ठीक है, नाग आपका छोटा होता है लेंथ में, ठीक है, उसका जो फन होता है वो ज़्यादा चौड़ा नहीं होता है। किंग कोबरा आपका साइज में बहुत बड़ा होता है, अगर खड़ा हो जाए ना तो यहाँ तक आपका दिखेगा उसका फन, उसी को नागराज बोलते हैं, अपनी जो पुरानों में बताया गया नागराज। क्लियर है? आंसर तो लगा दिया करिए, ये रहा ना रसल वाइपर। चलिए, जानवरों की त्वचा पर विभिन्न पैटर्न मौसम की स्थिति के कारण होती है, उनकी शारीरिक शक्ति के संकेत है, परावर्तित प्रकाश के कारण होती है, उनकी त्वचा पे बालों के कारण होती है। तो बताइए, खड़खड़ सांप दिखा दो। खड़खड़ सांप नहीं देखा तुमने? अरे मेरे प्यारो, कई बार देखा होगा खड़खड़ सांप, डिस्कवरी में इतने शो आते हैं उसके ऊपर। अरे पिक्चर नहीं दिखानी हमें, रेटल स्नेक ये रहा बेटा, ये इसकी पूंछ को झुंझुने की तरह यूज करता है, झुंझुने की तरह। तो कईयों कन खजूरे जब चलते हैं तो झुंझुनाहट पैदा करते हैं, तो लोगों को लगता है कि ये कोई कीड़ा वीड़ा है, तो आते हैं और ये उधर बैठा रहता है या कि ही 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 धप्पा, तो इसको बोलते हैं रेटल स्नेक, खड़खड़ सांप। ऐसे बजाता रहता है पूरे टाइम, छन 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 छन। चलो हाँ, तो जानवरों की जो त्वचा पे पैटर्न होते हैं उनके बालों के कारण होते हैं। D will be the right answer, D इसका सही उत्तर है, D will be the right answer. ठीक है, तो त्वचा पे बालों के कारण होता है। हाइड्रोफिस नामक दुनिया का सबसे जहरीला सांप निम्नलिखित में से कौन सा है? एडर, बोआ, कोबरा या समुद्री सांप?
नाजा नाजा क्या बोल रहे हो? कोई नाजा नाजा गाना गा रहा था, नाजा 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 नाजा। अरे वो नाजा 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 को ही किंग कोबरा कहते हैं सर। नहीं बेटा, नाजा नाजा इज कोबरा। ओफियोग्लॉसस, ओफियो ओफियोग्लॉसस करके नाम है किंग कोबरा का, ठीक है। नाजा नाजा केवल कोबरा होता है, ठीक है। किंग कोबरा का याद नहीं आ रहा अभी, ओ से नाम चालू है उसका। चलिए वेरी गुड। तो आपका समुद्री सांप हाइड्रोफिस दुनिया का सबसे जहरीला सांप है, इससे ज्यादा जहरीला कोई नहीं। भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक जो आप पढ़ते हो, आपने कईयों फूड आइटम पे एफएसएसएआई ये देखा होगा। ये आपका इसकी स्थापना कब की गई थी? 2011, 2008, 2010 या 2015? भारतीय आपका जो चैप्टर है बेसिकली फूड के कंजर्वेशन से रिलेटेड, तो फूड का जो सुरक्षा करते हैं मैंगोज राउंड द ईयर, उसमें आपका फूड की सुरक्षा के बारे में बताया गया। तो उससे एडवांस अगर क्वेश्चन बनेगा तो इसके बारे में पूछा जाएगा, बिकॉज ये आपके फूड सेफ्टी मेजर्स को देखती है, ठीक है, और हर चीज़ की शेल्फ लाइफ डिसाइड करती है, यही प्रमाणित करती है आपके फूड आइटम को एफएसएसएआई। तो very good, answer to this question will be B, 2008 में सितंबर में इसको बेसिकली लागू किया गया। जब कोई पक्षी किसी वस्तु पर ध्यान केंद्रित करता है तो यह दृष्टि की सीमा को बढ़ाता है, वस्तु की दूरी का अनुमान लगाता है, वस्तु की तस्वीर को साफ करने का प्रयास करता है, या फिर ये सभी। लेट अस सपोज ये उल्लू की आंखें, सपोज करो इसके सामने ये एक ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, ये अपनी दोनों आंखों से इसे देख रहा है, तो ये क्या पता लगा रहा है? ओफियोग्लेसस है ना, हाँ ओफियोफेगस है ना, king cobra, all all all. चलिए answer to this question will be, ठीक है, बी। जब भी कोई बर्ड किसी वस्तु के ऊपर, किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोकस करती है, तो इस ऑब्जेक्ट और इस बर्ड के बीच में कितना डिस्टेंस है, ये इस डिस्टेंस को देखती है। बट जब भी कभी बर्ड, ठीक है, let us suppose this is the object और ये इधर इधर देख रही है, तो ये अपनी रेंज ऑफ विजन को, दृष्टि की सीमा को बढ़ा रही है। तो जब बर्ड्स की आंखें दो अलग अलग साइड देख रही है तो ये विजन की सीमा बढ़ा रही है, और जब ये किसी वस्तु पे फोकस कर रही है तो ये आपकी क्या करती है, आपकी डिस्टेंस निकालती है कि इस हमारे के बीच में कितनी दूरी है। B will be the right answer. At what age male elephant leave the herd, किस उम्र में मेल चले जाते?
तो किस उम्र में चले जाते हैं? वेरी गुड, 14 से 15 साल हो जाने के बाद मेल आपका झुंड को छोड़ के चले जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन हाथियों के बारे में, ये तो हो गया ये वाला क्वेश्चन, ये वापस से कैसे आ गया? 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन 2 कुंटल तक होता है, ये तो हो गया। चलो चलो, select the correct statement about khejdi tree. ठीक है, this tree is mainly found in desert area. यह पेड़ मुख्य रूप से रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है। It grows without much water. यह एक छायादार वृक्ष, ओ सॉरी, यह बिना पानी के बढ़ता है। It is a shady tree and children like to play in its shade. यह अपने छायादार वृक्ष और बच्चे इसकी छाया में खेलना पसंद करते हैं और यह अपने तने में पानी संग्रहित करता है। लोग इस पानी को लिए पतले पाइप का उपयोग करते हैं। It stores water in its trunk and people use thin pipe to drink this water. तो वेरी गुड, ये वाला सही है, ए ऑप्शन सही है। डेजर्ट एरिया में पाया जाता है, डेजर्ट प्लांट है, डेजर्ट प्लांट है तो कम पानी चाहिए होगा, अच्छा खासा घना होता है, ठीक है, पत्तियों का साइज बड़ा नहीं होता, पत्तियों की साइज छोटी होती है, बट घना पेड़ है तो आपका बेसिकली इसकी छाया में लोग खेलते हैं। बट ये वाला जो गुण है ये ऑस्ट्रेलियन ओक का है, ऑस्ट्रेलियाई ओक का है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। तो ए बी सी सही हो जाएंगे। तो ए बी सी किसमें, ए ऑप्शन में, तो A will be the right answer. चलिए, चंद्र ग्रहण के दौरान निम्न में से कौन केंद्र में होता है? जेरा सूरज, ठीक है, अब बताओ कौन आएगा, सूरज के बाद क्या आएगा और कौन का आएगा? पृथ्वी आएगी, चंद्रमा आएगा, सूर्य आएगा, या फिर कोई नहीं आएगा? तो देखो चांद पे लगा ग्रहण, चांद, मेरा चांद मुझे आया नजर, ठीक है, लगा दो ग्रहण। ग्रहण लगाना है तो मतलब अपन बोलते हैं ना कि जैसे कि किसी के चेहरे पे अगर दाग लग जाए या कि तेरे चेहरे पे दाग लग गया, ये तो ग्रहण जैसा हो गया, तो मतलब सामने में कोई चीज आ गई, ठीक है, तो सामने में आ गई क्या, पृथ्वी। तो बेसिकली क्या हुआ, जो सन की रेडिएशंस थी, जो लाइट थी, वो आपकी इस पे पड़ी नहीं, साइड साइड पे पड़ गई, साइड साइड आपका चमक गया, बीच पड़ गया काला। तो तुम कहते हो चांद पे लगा ग्रहण, तो बीच में होती है क्या, पृथ्वी। A will be the right answer. भेला क्या है? एक व्यंजन का नाम है, एक लक-, लड़की का नाम है, एक जगह का नाम है, या फिर इनमें से कोई नहीं। भेला क्या है? भेला, भेला रे भेला रे, ठेला रे ठेला रे, भेला क्या है? भेला फोर्टी फिफ्थ, फोर्टी फोर्थ पे चल रहा है, फोर्टी फिफ्थ बता दिए मीनाक्षी चौधरी तुमने, शाबाश, वेरी गुड। तो answer to this question will be D, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। भेला क्या है? भेला बेसिकली एक आपका house made up of bamboo, ठीक है, ये बांस से बना घर है, which is enlightened on first day of Bihu, that is Uruka, जिसे बिहू के पहले दिन, और बिहू के पहले दिन को क्या बोलते हैं, उरुका, को आग लगा देते और इसके चारों तरफ नाचते हैं। तो आप में से जो असम से होगा वो जानता होगा, जो फीमेल्स होती है वो मुगा मेखला चदौर साड़ी पहन के और ऐसे ऐसे करते हुए, ठीक है, गोल गोल घूमते हुए डांस करती है, और मेल इनके अगल बगल में ड्रम बजाते हैं। तो दैट इज बिहू डांस। बस में यात्रा करते समय एक बच्चा, ये पहले भी करवा चुका हूँ ये वाला क्वेश्चन, एक बच्चा चिल्ला रहा है कश्ता करारी चने, बेला लड़की का घर, लड़की का घर नहीं है, बेला केवल एक घर है जो कि रिचुअल में यूज़ किया जाता है। बेला तो बेलपुरी होगी सर जी, नहीं बेटा, तो कश्ता करारी चने बेलपुरी नहीं है, कश्ता करारी चने ये मूंगफली बेच रहा है। I am from Assam. हाँ तो अरूप सही किया, आपको पता होगा, ठीक है, भेला और मेजी दो टाइप के घर बनाए जाते हैं। फर्स्ट डे पे आपके भेला को आग लगा दी जाती है, नेक्स्ट डे पे आपके मेजी को आग लगा दी जाती है। मतलब आपको ज़्यादा अच्छे से पता होगा, ऐसा हमें एनसीईआरटी ने बताया, हम असम नहीं आए। क्या ये सही है? तो वेरी गुड। तो बेसिकली क्या बोल रहे हैं, करारे चने, और चने आपके क्या है, ग्राम। ग्राम कौन सी फैमिली है, लेग्यूम्स, और लेग्यूम्स हमेशा रिच होते हैं किसमें, प्रोटीन्स में। तो answer to this question will be D will be the right answer, इनमें से कोई नहीं। डी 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 प्रोटीन में रिच होते हैं। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, भारत में सबसे पुराना तेल क्षेत्र, अभी थोड़ी देर पहले बताया, डैश क्षेत्र है और डैश में अनलेश्वर गुजरात में, बॉम्बे हाई महाराष्ट्र में, नवगांव गुजरात में या दिगबोई असम में। खस्ते में तो फैट होता है, ऑयल थोड़ा सा होता है, बट मेनली चना है ना, चने के अंदर क्वांटिटी किसकी ज्यादा होगी, चने के अंदर क्वांटिटी किसकी ज्यादा होगी, प्रोटीन्स की।
Very good, answer to this question will be Digboi, Assam. Next thing is, ठीक है, हाथी के कितने दांत होते हैं? 16, 18, 26, 28। थोड़ी देर पहले मैंने आपको हाथी से रिलेटेड सारे क्वेश्चन जो बन सकते हैं, जो होते हैं वो बता चुका हूं। वहां पे भी मैंने हाथी में कितने दांत होते हैं वो बताए थे। तो बताओ हाथी में कितने दांत होंगे? सर आप पटना नहीं गए तो तुम्हारी क्लास कौन लेता? चने में फाइबर होता है सर? बिल्कुल होता है। तो वेरी गुड, 26 दांत, दो बाहर के और बाकी सारे 24 अंदर के, मुंह के अंदर। भोपाल गैस त्रासदी डैश का उदाहरण है। 2 दिसंबर 1984 को हुई थी यूनियन कार्बाइड के प्लांट में। यूनियन कार्बाइड का प्लांट एक इंसेक्टिसाइड कीटनाशक बनाने वाली कंपनी थी। ये अपने इस कीटनाशकों को बनाने के लिए एक बेस यूज करती थी, एक आधार यूज करती थी। वो बेस का नाम, उस आधार का, उस रसायन का नाम था क्या? मिथाइल आइसोसाइनेट। ये लीक हो गई थी और साथ में इसके निकला था एक और गैस, फॉस्जीन। ठीक है, इसी के तहत मिथाइल आइसोसाइनेट, इसी के तहत और फॉस्जीन 1986 में 19 नवंबर को भारत सरकार ने लागू किया पर्यावरण संरक्षण अधिनियम। जब ये आपदा देख ली तब हमको अकल आई थोड़ी सी कि एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट होना चाहिए। ठीक है, तो answer to this question will be ये एक तरीके की रासायनिक आपदा है। अब देखो इसी से रिलेटेड एक बार क्वेश्चन आया था जब ऑफलाइन होता था, ऑफलाइन होता था तब एक क्वेश्चन पूछा गया था। वो क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूं बना के। क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से सबसे बड़ी पर्यावरण आपदा कौन सी रही है? ए चेरनोबिल आपदा यूक्रेन की, फुकुशिमा आपदा जापान की, और आपका ये भोपाल गैस त्रासदी भारत की, और एक और था, याद नहीं आ रहा उसका नाम। इन तीन में से बताओ कौन सी रही है? तो याद रखना इन तीनों में से सबसे बड़ी अभी तक की एनवायरनमेंट के इतिहास में, पर्यावरण के इतिहास में जो सबसे बड़ी आपदा रही है वो यूक्रेन में हुई थी। एक आपका न्यूक्लियर पावर प्लांट था, उसमें आपका बेसिकली क्या हो गया था, लीकेज हो गया था। तो इस लीकेज इतना हुआ इतना हुआ, आज भी वहाँ पे अगले दस हज़ार सालों तक लाइफ सस्टेन नहीं हो सकती। आप रेडियो एक्टिव सूट पहन के भी तीन मिनट से ज़्यादा वहाँ पे खड़े नहीं हो सकते। तो दैट इज चेरनोबिल डिजास्टर। चलिए, झारखंड के पूरब में कौन सा राज्य है? ठीक है, तो दिस इज पूरब, दिस इज पश्चिम, दिस इज उत्तर, दिस इज दक्षिण। तो झारखंड के, let us suppose this is Jharkhand, ये क्वेश्चन आया इस बार। पूरब में, इस साइड में, ईस्ट में कौन है, नॉर्थ में कौन है, साउथ में कौन है, वेस्ट में कौन है? बंगाल, वेरी गुड। तो ईस्ट में है इसका वेस्ट बंगाल, ठीक है, नॉर्थ में इसका बिहार, साउथ में इसका उड़ीसा, वेस्ट में छत्तीसगढ़, और यही साइड में से थोड़ा सा ऊपर में यूपी है। अगर आप भारत का नक्शा देखोगे तो ऑप्शन है D, D will be the right answer. So this is the image, ये रहा बिहार, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़ और यूपी। तो झारखंड आपका पांच राज्यों से सीमा साझा कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन भारत के तीन जैव विविधता हॉटस्पॉट में से एक है? अरावली हिल्स, खा, खासी हिल्स, हिमालय की पहाड़ियां या मुकुंदरा हिल्स। तो हॉटस्पॉट भारत के चार हॉटस्पॉट है। Very good very good very good. Bharat में कितने? चार है, ठीक है। पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट, वेस्टर्न घाट, देन आपका इंडो बर्मा क्षेत्र, इंडो बर्मा रीजन, एंड आपका, ठीक है, दैट इज सूडालैंड, सूडालैंड। तो ईस्टर्न हिमालय, वेस्टर्न घाट, इंडो बर्मा रीजन और सूडालैंड। तो चार में से कौन सा है? अरावली हिल्स, खासी हिल्स नहीं, हिमालय की पहाड़ियां, ईस्टर्न हिमालय पहाड़ियां, C will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत में नहीं निकलती है? रवि, बनास, चिनाब, घाघरा। तो कौन सी नदी आपकी भारत में नहीं निकलेगी? ऐसा अब क्वेश्चन आने लगे जब से ऑनलाइन होना चालू हुआ है, पहले नहीं आते थे।
तो बताइए कौन सी नदी भारत में नहीं निकलेगी? तो वेरी गुड, रवि निकलती है, निकलती है, बनास निकलती है, भाई राजस्थान में बनों की नदी बोली जाती है बनास। चिनाब निकलती है, निकलती है। कौन कौन सी नहीं निकलती? घाघरा नहीं निकलती, ब्रह्मपुत्र नहीं निकलती, देन आपका सतलुज नहीं निकलती, ये सब तिब्बत से आने वाली नदियां हैं। और आपका सिंधु, दैट इज इंडस, सतलुज, ठीक है, ब्रह्मपुत्र, ये ट्रांस हिमालयाज नदी है, मतलब हिमालय पार करके आने वाली नदी है, including Ghaghara. D will be the right answer. ये भी तिब्बत से आती है। कौन सा राज्य पूर्वोत्तर राज्यों की सात बहनों का हिस्सा नहीं है? देखो सात बहनें कौन कौन सी होती है, ठीक है, अरुणा, मामी, चार तो ये हो गई, असम, त्रिपुरा, एक अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, असम, ठीक है। तो these are the seven, seven sister. तो अरुणा मामी, ठीक है, अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है। आज, आज एस मत बुलाना, एस का मतलब कुछ अलग होता है ना, खच्चर को बोलते, गधे को बोलते, ठीक है। एस आज, आज, ठीक है, मेघा करेगी, ठीक है, त्रिदेवों की पूजा, त्रिदेव दैट इज त्रिपुरा। आज मेघा करेगी त्रिदेवों की पूजा। तो असम, त्रिपुरा, मेघालय, ये बहनें हो गई। इनका एक भाई भी है, ठीक है, ये है सिक्किम। तो Sikkim is the brother of seven sister. तो Paschim Bengal B will be the right answer. Next thing is, इनमें से ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है? ठीक है, अरावली, ठीक है, अपालचेन, यूराल या फिर किलिमंजारो। तो कौन सा आपका ज्वालामुखी परिवार, परिवर्त, पर्वत है? ज्वालामुखी, ज्वालामुखी। तो ये CTET में पूछा गया है 2011 में, 11 बोल रहा हूँ सॉरी, 2021 वाले पेपर में जो आपका दिसंबर वाली शिफ्ट हुई थी उसमें आया था ये। एक आध वोल्केनो वोल्केनो पढ़ लेना, कोटोपैक्सी, इतना, माउंट किलिमंजारो।
चलो तो वेरी गुड। तो बेसिकली ए, अरे ओ अरावली में कब से तुम्हारे राजस्थान गए हो कभी? कभी सुना राजस्थान में फट गया भू वोल्केनो? वोल्केनो क्या है? ज्वालामुखी। ज्वालामुखी फटना चाहिए। कभी जा रहे हो तुम ट्रिप से, राजस्थान के बीच में से निकल लो, अरावली फटके तुम्हारे ऊपर गिरा हो, कुछ भी। किलिमंजारो, माउंट किलिमंजारो आपका क्या है? दैट इज ज्वालामुखी पर्वत है। D will be the right answer. चलिए, भारत में बाल विवाह रोकथाम अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? ठीक है, तो बाल विवाह रोकथाम अधिनियम एक है आपका शारदा, ठीक है, शारदा एक्ट है, वो 1929 में आया था, और एक है आपका चाइल्ड मैरिज प्रिवेंशन एक्ट, ठीक है, ये कब आया था बताओ सर? सिक्किम को भाई क्यों बुलाया जाता है? देखो, आप लोगों ने देखा होगा घर में बेसिकली जो आ, अगर आपके घर में तीन चार मतलब भाई बहन हो तो आपने देखा होगा जो बहनें होती है, बहनें एक साथ गुट बना के रहती है, भाई कभी भी बीच में नहीं रहता, ठीक है। तो भाई जो है, सिक्किम जो है वो थोड़ा सा डिस्टेंस पे है इन सारी बहनों से। बहनें क्या एक साथ मिलजुल के हंसी टिटोली कर रही है, गुपचुप एक दूसरे की चुगली कर रही है कि आज वो आंटी नहीं है अपनी, वो, वो ऐसा ऐसा बोल रही थी, ठीक है। भाई इन सारे बातों में पड़ता नहीं है, साइड में बैठा हुआ है। तो अगर आप नक्शा देखोगे तो आप देखोगे बाकी सारे स्टेट्स की सेवन सिस्टर में आपकी जो बाउंड्रीज है वो एक साथ में ही है, बट आपकी सिक्किम की बाउंड्रीज थोड़ी सी अलग है, वो दूर में। चलिए, तो answer to this question will be 2006 नवंबर में लागू हुआ था, ठीक है, 1 जनवरी 2007 से ये प्रभावी हो गया था, ठीक है। चलिए, भारत किस देश के साथ उत्तर में भूमि सीमा साझा नहीं करता है? चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार। मेरा भाई तो बीच में ही रहता है, तो उसको सिखाओ कि बीच में ना रहे। सर को सादर प्रणाम। जी सनी सर, आपको भी सादर प्रणाम।
तो very good, answer to this question will be, देखिए बोल रहे हैं नॉर्थ में भूमि सीमा साझा नहीं करता। If you see the map you will find out, ठीक है, देखो अरुणा मामी, ये चार स्टेट है और ये चार स्टेट सीमा साझा कर रहे हैं ईस्ट में म्यांमार की तरफ। तो अरुणाचल जो है वो सबसे ईस्टर्न मोस्ट स्टेट है, ईस्टर्न मोस्ट स्टेट है मतलब सबसे पूर्वी में है, और ये म्यांमार किस साइड में है, पूर्व में। नेपाल आपका इस तरफ है, चीन ऊपर है, ठीक है, वहीं भूटान आपका यहाँ साइड में। तो ये सारे नॉर्थ कंट्री, नॉर्थ की कंट्रीज है, म्यांमार आपकी ईस्टर्न कंट्री है। D will be the right answer. If you see the map, ठीक है, this is the China, this is Bhutan, this is the eastern part Myanmar, ठीक है, this is your Pakistan, this is your Nepal. तो ये सब नॉर्थन पार्ट में आ रहे हैं, बट ईस्टर्न पार्ट में आ रहा है कौन सा आपका, म्यांमार। निम्नलिखित में से किस शहर में रेत के टीले नामक रेत के पहाड़, ये तो आपका बहुत इजी क्वेश्चन है, अबू धाबी में पाए जाते हैं, ठीक है। और अबू धाबी को हम सिटी ऑफ स्काई स्क्रैपर के गगनचुंबी इमारतों के शहर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। Abu Dhabi basically UAE, United Arab अमीरात, ये सात अलग अलग प्रोविंसेस को मतलब घरान क्या बोलते हैं, कंट्रीज को मिला के बनाया गया है, जिसमें सबसे बड़ी कंट्री जो है वो आपकी अबू धाबी है। गगनचुंबी इमारतों का देश, यहीं पे आपका है बुर्ज खलीफा, यहाँ है दुबई में, ठीक है। तो गगनचुंबी इमारतों का देश है यहाँ पे, ठीक है। बट ये अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी है, अगर क्वेश्चन में ये ना मिले सिटी ऑफ स्काई स्क्रैपर में, तब आप फाइनली ढूंढेंगे क्या, न्यूयॉर्क। एक्चुअली में गगनचुंबी इमारतों का जो देश है वो न्यूयॉर्क शहर जो है वो न्यूयॉर्क को बोला जाता है, बट अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी आपका अबू धाबी को बोला जाता है। क्लियर है? अगर अबू धाबी, वही तो बताया न्यूयॉर्क, तब न्यूयॉर्क रहेगा। चलो कहाँ गए, नेक्स्ट थिंग इज, हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ स्थित है? पश्चिम बंगाल के पूरब में, उड़ीसा के उत्तर में, छत्तीसगढ़ के दक्षिण पूर्व में, उत्तर प्रदेश के पश्चिम में। अभी आपको थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन इसी से रिलेटेड करवाया था, ये भी आपका CTET में पूछा गया क्वेश्चन। सर कितना क्वेश्चन और बचा है बेटा? इसके बाद पंद्रह क्वेश्चन, मतलब पंद्रह सत्रह क्वेश्चन और बचे, जल्दी जल्दी कर लेते। सर जी विद्वान एकेडमी स्टूडेंट दिल्ली, अरे मनदीप अभी आ, आ, कुछ ही टाइम हुआ है, पहचान गया।
चलो, it's nice to meet you after a very long time, after the year of two thousand fourteen, fourteen I guess so. चलो very good. Answer to this question will be, देखो पश्चिम बंगाल पूर्व में, ठीक है, उड़ीसा, उड़ीसा आपका कहाँ है? दक्षिण में है, ठीक है, यहां पश्चिम बंगाल है, ये दक्षिण है। उत्तर में आपका क्या है? बिहार है, और आपका पूरब में आपका क्या है? That is Chhattisgarh. Oh sorry, पश्चिम में आपका क्या है? पूरब तो इस साइड होगा, पश्चिम में आपका क्या है? छत्तीसगढ़, ठीक है। यहीं पे आपका पश्चिम में उत्तर प्रदेश भी है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के पश्चिम में, उत्तर प्रदेश के पश्चिम नहीं, उत्तर प्रदेश के तो किस में पड़ रहा है? पूरब में पड़ रहा है, छत्तीसगढ़ के दक्षिण पूर्व में, दक्षिण नहीं है। उड़ीसा के उत्तर में, उड़ीसा के, उड़ीसा ये रहा उड़ीसा, उड़ीसा के उत्तर में, पश्चिम बंगाल के पूरब में, पश्चिम बंगाल के तो पश्चिम में पड़ रहा है। B will be the right answer, B B B B B B will be the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये आपने थोड़ी देर पहले ही नक्शा देखा है, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पेश किया गया था? कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, 81, 85, 86 या फिर 88। हाँ बेटा पहचान जाएंगे, आप पटना नहीं गए तो तुम्हारी क्लास कौन लेता, और मैं पटना चला जाता था। सर जी आपकी तरह इंग्लिश बोलनी है तो इंग्लिश बोलना चालू कर दो, ये मत सोचो कि ग्रामर सही है कि नहीं, सही बोल पा रहा हूं कि नहीं, केवल बोलना चालू कर दो, ठीक है। डजेंट मैटर ग्रामेटिकल मिस्टेक हो चाहे नहीं हो, ये इतना मत सोचा करो, स्पीकिंग चालू करो। देखो English speaking is entirely different from the grammatical English. जो आप इंग्लिश सॉन्ग सुनते हो वो ग्रामेटिकली तो सारे सॉन्ग्स गलत होते हैं, ठीक है, बट गा रहे हैं ना, सुनने में अच्छा लगता है। You are my fire, the one desire, believe when I say I want it that way, ठीक है, every night in my dreams I see you, I feel you, ठीक है, बट ग्रामेटिकली ये सारे गलत है। तो बोलना चालू करो, अपने आप ही इंग्लिश आ जाएगी। सर है क्या पटना में? आज बेटा 3 बजे से, ठीक है, आपका जो राजेंद्र नगर है वहां पे आपकी अड्डा की टीम आई हुई है, जो कि आपसे बिहार 7वें चरण शिक्षक भर्ती पे चर्चा करने आई हुई है, इसकी स्ट्रेटेजी क्या, कैसे तैयारी करोगे। तो अगर आप जाना चाहते हो तो शाम वाली शिफ्ट में चले जाना।
फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन समझना आया मेरे को, एक बच्ची बोलते हुए कि अट्ठावनवा ना समझ में आया। देख बेटा ऑप्शन के अनुसार समझो, उड़ीसा के उत्तर में झारखंड, ये रहा उड़ीसा, उड़ीसा के उत्तर में झारखंड, उत्तर का ऊपर की तरफ सही है, यही सही है, बाकी सारे गलत है। वो कह रहा है पश्चिम बंगाल के पूरब में है, तो पश्चिम बंगाल का पूरब तो इस साइड आएगा, पश्चिम बंगाल के तो पश्चिम में पड़ रहा है, पूरब में कहाँ पड़ रहा है। चलो कौन सा सही मिलान नहीं है, ठीक है, कपड़े बताए गए, राज्य बताए गए, फिरान जम्मू कश्मीर का है, पानो भाजू पश्चिम बंगाल का है, रहीदे हिमाचल प्रदेश का है, फुलकारी पंजाब का है। तो कौन सा आपका सही मिलान नहीं है, मतलब कौन सा कपड़ा, ये आपका ctet का पूछा गया क्वेश्चन है दो हज़ार इक्कीस में जो हुआ था पेपर, उसमें कौन सा कपड़ा सही मैच नहीं खा रहा है। फिफ्टी नाइन बताओ, फिफ्टी नाइन बता तो दिया, पागल वागल हो गए हो, ध्यान से नहीं देख रहे हो। अच्छा नहीं बताया, नाइनटीन एट्टी सिक्स, उन्नीस सौ छियासी, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ छियासी, नाइनटीन एट्टी सिक्स, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी। चलो नाइनटीन एट्टी सिक्स बेटा स्तुति, नाइनटीन एट्टी सिक्स, उन्नीस सौ छियासी। देखो फिरन आपके जम्मू में पहना जाता है, ठीक है, रहीदे हिमाचल में पहना जाता है, फुलकारी पंजाब में पहना जाता है, पानो बाजू बी, पानो बाजू आपका गोवा का पहनावा है, ठीक है। अगर if you want to see the image, ठीक है, B will be the right answer, ठीक है। ये आपकी फिरन है, ये कश्मीर में पहना जाए, ठीक है, मुन्नी कश्मीर से आई थी, कश्मीर आई थी, कहीं जाने कहाँ से आई थी। ये आपकी पनो भाजू है जो कि महाराष्ट्र और गोवा की साइड पहनी जाती है, ठीक है। ये रहीदे है हिमाचल में पहने वाली, ठीक है। ये कौन है मैं नहीं जानता, ये कपड़े की बात कर रहा हूँ, वरना तुम समझो इस लड़की का नाम रहीदे है और इंस्टाग्राम पे सर्च करने लगो रहीदे, ठीक है। और ये जो है ये आपका बेसिकली बे, क्या है, फुलकारी, ठीक है, जो कि पंजाब की है। फुलकारी एम्ब्रॉयडरी है, पेंटिंग है, कौन बोल रहा पेंटिंग है। चलो वे राज्य जिनकी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं नहीं है या तट स्थित नहीं है, ये भी दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है। मैम है, हर हर किसी को मैम बना दोगे, छोटी बच्ची है वो, मैम बनाओगे उसको, हैं? माने कि मन में लड्डू फूटा, तुमने इतनी सुंदर मैडम दिलवा रहे हो, बट एक आदमी की नॉर्मल एथिक्स वैल्यू भी होती है, चौदह पंद्रह साल की होगी, यहाँ आदमी खड़ा तीस प्लस।
चलो वेरी गुड। देखो क्वेश्चन पूछ रहा है या तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है या फिर आपका तट नहीं लग रहा हो, तट मतलब कोस्टल एरियाज। झारखंड कोई सीमा नहीं है अंतर्राष्ट्रीय, उड़ीसा तट लग जाता है, छत्तीसगढ़ कोई सीमा नहीं है, तो ये तो नहीं लगा सकते। उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, आगे देख लेते पहले। तेलंगाना तट लगता है, पंजाब कोई आ, आ, पाकिस्तान से टच कर जाता है, कर्नाटक तट लगता है, ठीक है, तो ये भी नहीं लगा सकते। मध्य प्रदेश, झारखंड और छत्तीसगढ़, ठीक है, उत्तर प्रदेश, बिहार और हरियाणा, अच्छा बिहार की नेपाल से बॉर्डर लगती है, तो ये भी नहीं लगा सकते। D will be the right answer, D will be the right answer, D D D, B नहीं लगा सकते बेटा, D will be the right answer. देखो नक्शे से समझो, ये रहा बिहार, और बिहार किसे टच कर रहा है? नेपाल को, तो इंटरनेशनल बाउंड्री लग गई तो नहीं लगा सकते, ठीक है। बट मध्य प्रदेश ये रहा, छत्तीसगढ़ ये रहा, झारखंड ये रहा, किसी से ना तो सागर है और ना ही कोई इंटरनेशनल बाउंड्री है। कौन सा सही मिलान नहीं है? अंबाजी का मेला गुजरात में लगता है, माघ मेला उत्तर प्रदेश में लगता है, नैना देवी मेला असम में लगता है। सही मिलान ही पूछ रहा है ना, which is not a correct match. हाँ ठीक है, तो अंबाजी का मेला गुजरात में ले लगता है, माघ मेला उत्तर प्रदेश में लगता है, नैना देवी का मेला असम में लगता है, बिनेश्वर मेला राजस्थान में लगता है। ए बी सी डी कौन सा सही मिलान नहीं है? सर क्वेश्चन रीड करिए। सदफ इकबाल, वे राज्य जिनकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है, इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं है, या तट पर स्थित है, या फिर कोस्टल होने चाहिए। The state which do not have an international border और lie on the coast. Jharkhand कोई इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, उड़ीसा कोस्टल एरियाज है, उत्तर प्रदेश कोई इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, बिहार इंटरनेशनल बॉर्डर नेपाल के साथ, हरियाणा नहीं है, ठीक है, तेलंगाना ठीक है कोस्टल एरियाज है, पंजाब पाकिस्तान से इंटरनेशनल बॉर्डर है, कर्नाटक कोस्टल एरियाज है, ठीक है, मध्य प्रदेश कोई इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, झारखंड कोई इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, छत्तीसगढ़ कोई इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है। D will be the right answer. चलो तो कौन सा सही मिलान नहीं है? सही मिलान नहीं है that is Naina Devi का मेला। नैना देवी का मेला आपका बेसिकली हिमाचल प्रदेश में लगता है। यहां असम में जो मेला लगता है वो अंबुबाची, अंबुबाची का मेला या कामाख्या देवी का मेला बोला जाता है, ऐसे लगता है।
तो answer to this question will be B. Radha Patna Bihar से शुरू होती है, हैं? राधा पटना बिहार से शुरू होती, अच्छा यात्रा कर रही है। राधा पटना बिहार से शुरू होती है, वहां से वह दिल्ली चली जाती है। वह किन दिशाओं में यात्रा कर रही होगी? देखिए अगर आप भारत का नक्शा देखोगे, ठीक है, here is something Bihar इस साइड में, और कहां आ रही है वो? तेलंगाना आ रही है। हेयर is somewhat Telangana और here what somewhat is Delhi, ठीक है। तो बिहार से गई तेलंगाना, ठीक है, और तेलंगाना से गई दिल्ली। तो कौन कौन सी डायरेक्शन में गई है? दक्षिण, पश्चिम और उत्तर में। तो एक चीज तो कंफर्म है, नॉर्थ की तरफ तो जा रही है, that means B और सी तो गलत हो गए, है ना। अब मेरे पास बचे दो ऑप्शन, ठीक है। तो ये वाली डायरेक्शन नीचे की कौन सी होती है? साउथ, ठीक है। ये वाली डायरेक्शन नीचे की कौन सी है? साउथ, ये ईस्ट है, और ये आपकी कौन सी है डायरेक्शन? अगर ये नीचे में ऐसे एरो शो कर रहा है, नॉर्थ ईस्ट, तो दक्षिण पूरब और उत्तर, D will be the right answer. C नहीं बेटा, सी तो वैसे ही गलत हो गए। वो बोल रहा है कि वो आपकी कहां जा रही है? दिल्ली की तरफ जा रही है। वॉइस नहीं आ रही? वॉइस आ रही है? देखो ये रहा आपका कहां? बिहार, ठीक है, ये रहा तेलंगाना, ये देखो सीधी लाइन खींच दी अपन ने। तो this is the direction, ये डायरेक्शन क्या है? साउथ ईस्ट, ठीक है। और वो जा रही है कहां? यहां से तेलंगाना से न्यू दिल्ली, स्ट्रेट अपॉन। ये कहां जा रही है? नॉर्थ जा रही है। Clear? Next thing is, Bharat में बिहार के संबंध में जम्मू कश्मीर और गोवा के स्थान क्या है? अगेन ये देखो, ये यहां पे कहीं बिहार है, जम्मू कश्मीर यहां है कहीं ऊपर में, ठीक है, और यहां कहीं आपका गोवा है। तो बिहार के संबंध में जम्मू कश्मीर और गोवा की क्या डायरेक्शन है? ये कौन सी हो गई? साउथ ईस्ट। ये कौन सी हो गई? ये कौन सी हो गई? नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। तो पूरब पश्चिम हो नहीं सकती, गलत हो गया। पश्चिम पूरब हो नहीं सकती, गलत हो गया। उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम, ठीक है, गलत हो। एक मिनट, नॉर्थ वेस्ट और south west, oh sorry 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 sorry, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहां तो फिर गलत हो जाएगा ना।
ये ईस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ठीक है। तो ये कौन सी डायरेक्शन हो जाएगी आपकी? ए हो जाएगा इसका, सॉरी जितने लोगों का ए सही था ए लग कर लेना, ए ए ए ए, डायरेक्शन में कंफ्यूज हो गया मैं। ऐसे देख रही है ना, तो ये तो साउथ वेस्ट हुई, क्योंकि ये पार्ट कौन सा है, वेस्ट है, ये कौन सा है, ईस्ट है। राजस्थान वेस्ट में, ईस्ट की तरफ अरुणाचल प्रदेश है, ऐसे याद रखना। तो इसका ए हो जाएगा और यहाँ पे आंसर हो जाएगा इसका, इस वाले का, that is C C C C C C C C, उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम। सर वॉइस नहीं आ रही? सर हम ए ही बताए थे। हाँ तो मैं डायरेक्शन गलत बना दी थी ना, ठीक है, क्लियर है। पिंकी फेंक दो मुझे, क्या कर दिया तूने ऐसा कि तुझे फेंक दे। राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण का गठन कब किया गया था? 16 अगस्त 1986, 5 जून 1990, 22 जुलाई 2002, 26 सितंबर 1994। अरे दिशा वाले क्वेश्चन मुझे समझ नहीं आते, सिंपल सा ये बना लिया करो पहले, कभी इससे कंफ्यूज नहीं होगे। ये नॉर्थ बना लो, ये साउथ बना लो, ये ईस्ट बना लो, ये वेस्ट बना लो। अब।